Hello everyone, welcome to our YouTube channel audioverse. The immortal warrior chapter 1121 to 1130। Mu Wanning का हल्का सा मुस्कुराता हुआ चेहरा देखकर धनुष हंसने से खुद को नहीं रोक सका और कहा, तुम्हें पता है, मुझे परवाह नहीं है कि दूसरा पक्ष मेरे इलाज के लिए क्या भुगतान करता है। हालांकि मुझे इस मामले से कुछ एहसास हुआ। किस मुद्दे पर म्यू वैनिंग उलझन में थी? ठीक है, मैंने अभी पाया है कि आप पहले से ही काफी चाची बन गई हैं, यहाँ तक कि आपने मां बनने से पहले एक गपशप का सहारा लिया। एलओएल, धनुष ने आगे कहा, आपके पास हाल ही में बहुत अधिक खाली समय है, इसलिए कुछ तले हुए तरबूज के बीज या कुछ और कुरकुरे करते समय आपका दिमाग विचारों से भरा हुआ है। मुवानिंग शर्मीली लग रही थी। अपने सौम्य चरित्र के साथ उन्होंने हमेशा उदासीनता के साथ हर चीज को हल्के में लिया, चाहे अतीत में कुछ भी हुआ हो। लेकिन धनुष के साथ मिलने के बाद उसका स्त्री पक्ष जागृत हो गया था और कभी-कभी उसने अपना स्त्री पक्ष प्रकट कर दिया था। फुर्सत और खाली समय हमेशा जल्दी से उड़ जाता था और दो दिन पलक झपकते बीत गए थे। यह खबर फैली नहीं थी कि धनुष शंघाई लौट आया है, इसलिए इन दो दिनों में वह बहुत आराम से रहा और किसी भी परेशानी ने उसे परेशान नहीं किया। सुबह सुबह जब पहली धूप पूर्व से उठी, ब्लू स्टार विला कॉम्प्लेक्स के नए स्थानांतरित सुरक्षा कप्तान झाओ फांगगैंग संतरी पोस्ट में चुपचाप सिगरेट पी रहे थे। उनकी निगाहें परिसर के अंदर और बाहर आने वाले हर विला मालिक पर टिकी थीं। जैसा कि उसने सोचा था कि इस समय कुछ भी असामान्य नहीं होगा, एक पोर्शे सुपरकार ने अचानक जोर लगाया और अचानक ब्रेक लगाकर गेट के बाहर रुक गई। काश एक और धनी वंशज या मिस। उसने भीतर तक आह भरी। उसने सोचा और भीतर गिना। उसे एक महीने में दस भव्य वेतन दिया जाता था और फिर उसकी उंगलियों से गिना जाता था। इस एक मिलियन युआन सुपरकार को खरीदने में मुझे कितने साल लगेंगे? चरमराहट। हाँक हाँक। कई बार तेजी से ब्रेक लगाने की आवाज फिर से सुनाई दी क्योंकि कुछ और सुपरकार दूर से दौड़ी और हॉर्न बजाया। फिर ब्लीच किए हुए बालों और झुमके वाले एक युवक ने ड्राइवर की सीट की खिड़की से अपना सिर बाहर निकाला और चिल्लाया, अरे क्या तुम जल्दी कर सकते हो और गेट को ब्लॉक नहीं कर सकते? सामने पोर्शे के ड्राइवर का दरवाजा खुला और लाल कोट, लबादा और ऊंची एड़ी के चमड़े के जूते पहने एक महिला बाहर निकली। उसने मुड़कर पीछे की कई सुपरकार्स पर नजर डाली और दोनों तरफ के बेकार सुरक्षा गार्डों पर एक नजर डालते हुए कहा, मैंने अभी तक इस नई कार को पंजीकृत नहीं किया है, इसलिए इसे मेरे लिए पंजीकृत करें और मुझे बाद में सीधे गुजरने की अनुमति देना याद रखें। समझ गया। ठीक है। दोनों गार्ड जाहिर तौर पर उसे जानते थे और यहां तक कि उसे देवी या कुछ और मानते थे। उनमें से एक युवक उसे देखकर तुरंत सुरक्षा कक्ष की ओर भागा। क्या चल रहा है? इस तरह की पोर्श खरीदने के लिए कितने साल की तनख्वाह बचानी होगी, यह पता लगाने के लिए संघर्ष करने के बाद, खुद को हैरान करने के बाद, झाओ फांगगैंग कड़वा और कड़वा लग रहा था और उसने घिसे-पिटे चेहरे से पूछा। युवा गार्ड ने पंजीकरण फॉर्म लिया और उत्साहित चेहरे के साथ जवाब दिया, यह मिस ओयांग केप है, मैं पहले उसकी कार का पंजीकरण कराने वाला हूँ।
प्रक्रिया के लिए मालिकों को कार को स्वयं पंजीकृत करने की आवश्यकता होती है है ना? तुम सिर्फ़ ध्यान आकर्षित करना चाहते हो क्योंकि वह बहुत सुंदर है, ठीक है, बव्वा। झाओ फांगगैन गुर्राया। हे हे, इस तरह लापरवाही से बात मत करो, केप युवा गार्ड ने जल्दबाजी में कहा। हमारे विला परिसर में रहने वाले सभी निवासी अमीर हैं और जिन्हें हम नाराज़ नहीं कर सकते। खासकर मिस्टर टैंग और मिस ओयांग। वे उन लोगों की सूची में हैं जिन्हें कभी भी नाराज़ नहीं होना चाहिए, चाहे कुछ भी हो जाए, अन्यथा आप बड़ी मुसीबतों में पड़ने की उम्मीद कर सकते हैं। एह, आप किस मिस्टर तांग और किस सुश्री ओयुयांग के बारे में बात कर रहे हैं? झाओ फांगगैंग की भौहें तन गईं। आंतरिक क्षेत्र में कुछ विला श्री धनुष की संपत्ति हैं। मुझे मत बताओ कि तुम भूल गए हो कि एक सप्ताह पहले क्या हुआ था, कि बाहर वाली सुश्री ओयुयांग हैं। वह मिस्टर टैंग की महिला है और हम किसी को भड़काने का जोखिम नहीं उठा सकते। झाओ फांगगैंग अंदर से हिल गया था और उसका चेहरा थोड़ा बदसूरत हो गया था। उस समय वह पहली बार यहाँ काम करने आए थे। जब वे निरीक्षण के लिए गए तो किसी ने उन्हें सख्ती से रोक लिया। भले ही उसने सुरक्षा कप्तान की अपनी पहचान दिखाई, फिर भी उसे प्रवेश करने की अनुमति नहीं दी गई और इस तरह झड़प हुई। उसने सोचा कि वह पहले से ही काफ़ी कुशल है और उन कुछ लोगों को थप्पड़ मारना और नीचे गिराना आसान होगा। परिणाम यह हुआ कि वह केवल तीन सेकंड में ही बाहर हो गया, जिससे वह ज़मीन से रेंगने लगा, कुछ ऐसा जो बहुत लंबे समय तक कभी नहीं हुआ। बाद में उन्होंने इसके बारे में पूछताछ की और सुरक्षा दल से इसका कारण जाना। इसलिए उसने चुपके से उन बंगलों के मालिक और उसके आदमियों को रिकॉर्ड कर लिया। आगे उसे भी कुछ पता था। खबर थी कि उन विला के मालिक अभी अभी किसी और क्षेत्र से लौटे हैं या कुछ और। उसने यह भी सुना कि वह एक महिला को लाया है और वे अब विला में थे। वैसे भी लिटिल झाओ, क्या मिस्टर टैंग के पास कई महिलाएँ हैं? झाओ फांगगैन ने कम आवाज़ में उस युवा गार्ड से पूछा जो संतरी चौकी से बाहर निकलने वाला था। उसे बहुत कुछ मिला। हालाँकि मैं इसके बारे में बाद में बताऊँगा, युवा गार्ड ने धीमी आवाज़ में जवाब दिया। यह कहने के बाद वह सुरक्षा बूथ की ओर बढ़ा और फिर सीधे ओयुयांग लुलु की कार की ओर बढ़ा और जल्दी से कार की प्लेट नंबर दर्ज किया। लेकिन उसके पीछे कई सुपरकार्स के दरवाजे खुलते देखकर उसकी भौहें तन गईं। विशेष रूप से फेरारी, चूँकि प्रक्षालित बालों वाले युवा बाहर आए और सामने पोर्श की ओर बढ़े। दस्तक दस्तक। सफ़ेद बालों वाले युवक ने पोर्श की ड्राइवर सीट की खिड़की पर दस्तक दी। जैसे ही खिड़की का शीशा नीचे आया, वह नीचे झुका और मुस्कुराते हुए ओयांग लुलु को कुछ बार देखा, ठीक है ठीक है, एक सुंदरी जो अभी अभी नाइट लाइफ से वापस आई है। क्या आपके पास मेरे साथ सुबह की चाय पीने का समय है? नहीं, समय नहीं मिला। ओयांग लुलु ने घृणा से खिड़की का शीशा उठाया। जैसे ही सामने की रेलिंग खोली गई, उसने सीधे कार स्टार्ट की और तेज़ी से अंदर तक चली गई। प्रक्षालित बालों वाले युवक ने अपनी ठुड्डी को सहलाया और बड़बड़ाया, क्या युवा गर्म मिर्च है? हो। उसके बारे में कभी नहीं सोचा। आह, अरे तुम। वह सुंदरी कौन है और वह किस विला में रहती है? युवा गार्ड भी जानता था कि इस युवक के साथ छल नहीं किया जाना चाहिए और तुरंत जवाब दिया, सुश्री ओयांग आमतौर पर यहाँ नहीं रहते हैं, लेकिन उसका प्रेमी यहीं रहता है।
विला नंबर प्रक्षालित बालों वाले युवक ने सिकोड़ी। युवा गार्ड ने अपना सिर हिलाया और कहा, मैं ऐसा नहीं कर सकता। हमें स्वामी की जानकारी का खुलासा करने से मना किया गया है। यदि आप जानना चाहते हैं तो कृपया इसे स्वयं देखें। युवक गुस्से में था और उसे मारने ही वाला था। लेकिन फिर उसे कुछ याद आया और फिर जल्दी से अपनी कार में लौटने से पहले दूसरे युवक की ओर इशारा किया। कारों ने फिर गर्जना की और इंटीरियर तक पहुँच गए। कुछ मिनटों के बाद सफ़ेद बालों वाले युवक ने फेरारी चलाई और ओयांग लुलु के पोर्श के साथ पकड़ लिया। लेकिन जैसे ही वह कार के हॉर्न को दबाता रहा और नंबर दस विला की ओर बढ़ा, काले सूट वाले दो मध्यम आयु वर्ग के लोगों ने जल्दी से रास्ता रोक दिया। क्या बकवास है? रास्ता बनाओ, बहनों। क्या तुम लोगों ने मैट्रिक्स या कुछ और में अभिनय किया? क्या तुम आज सुबह सुबह आँखों में चुभने वाली हो? सफ़ेद बालों वाले युवक ने अपना सिर बाहर निकाला और कुछ अपशब्द बोले। उनमें से एक ने ठंडेपन से कहा, आप यहाँ पहले अपराधी हैं। हम आपको यह एक बार माफ़ कर देंगे, लेकिन बाद में अपना मुँह ज़रूर साफ़ करें। ये कुछ विला निजी आवास हैं और आपको प्रवेश करने की अनुमति नहीं है। क्या आप च asterisk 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 जी बीमार हैं? युवक ने गुस्से में गालियाँ दी। यह बिग डैडी इस ब्लू स्टार विला कॉम्प्लेक्स के मालिक हैं। मैं जहाँ चाहूँ जा सकता हूँ। अभी रास्ता बनाओ, नहीं तो मैं तुम्हें मार डालूँगा। खासतौर पर आप। आदमी की आँख में एक चिलिंग लाइट कौंध गई। वह फरारी की ड्राइवर सीट की तरफ़ लपका और ज़बरदस्ती दरवाज़ा खोल दिया। उसने गोरे युवक को अंदर से बाहर निकाला और ज़ोर से थप्पड़ मारा और लगभग बेहोश हो जाने के बाद लड़के को आखिरी लात मारी। हम एक घटिया मुँह ट्रैश किए जाने का पात्र है। गोरा युवक जहर से भरी आँखों के साथ ज़मीन पर गिर पड़ा। तीन युवक पीछे की दो सुपरकारों से उतरे, जिनमें से दो प्रक्षालित बालों वाले युवक की मदद के लिए दौड़े, जबकि दूसरे ने अधेड़ उम्र के व्यक्ति की ओर इशारा किया और चिल्लाया, तुम कौन हो? आप यहाँ लोगों को मारने की हिम्मत करते हैं? मानो या न मानो, इस बिग डैडी को आपकी हड्डियाँ तोड़ने के लिए दर्जनों लोग मिल सकते हैं। पाना दिलानत है। बाहर बड़ा आदमी बस प्रतिक्रिया में लहराया, उसे एक मक्खी की तरह व्यवहार करते हुए और सीधे तौर पर उसकी धमकी को नजरअंदाज कर दिया। एक विला की बालकनी पर धनुष ने धीरे से अपनी आँखें खोली क्योंकि उसने बाहर शोरगुल सुना। लेकिन जब उसने देखा कि पोर्श के अंदर ओयांग लुलु था तो वह अपनी आँखें घुमाने से नहीं रोक सका। उसके आसपास काफ़ी महिलाएँ थीं, लेकिन वह सबसे ज़्यादा उसके संपर्क में था। अगर वह अपने सेल फ़ोन को इंटरस्पेशियल रिंग में नहीं भरता तो यह निश्चित रूप से हिट होता कि वह लगभग हर दिन उसके फ़ोन कॉल और एक दर्जन टेक्स्ट मैसेज प्राप्त करता। वो कोई बकवास नहीं। मैंने फ़ोन को इंटरस्पेशियल राइट में रख दिया। मुझे पिछले दो दिनों से कोई कॉल नहीं आया है, और यह संभव है कि उसने मुझे कॉल किया हो। क्या सिरदर्द है? मैंने उसे नहीं बताया कि मैं वापस आ गया हूँ। यह महान आंटी निश्चित रूप से अपनी चिंता के साथ आगे बढ़ेंगी।
जिस क्षण धनुष ने इसके बारे में सोचा, वह सिर दर्द महसूस किए बिना नहीं रह सका। एक बात और भी थी जिसने इसे और खराब कर दिया। म्यू वेनिंग अभी भी बेडरूम में बिस्तर पर थी, कल रात की वजह से बहुत थकी हुई थी और अभी तक बिस्तर से बाहर नहीं निकली थी। अगर ओलयांग लुलु उसे देखती तो शायद पागल हो जाती। उसने बिना कुछ कहे अपना सिर हिलाया, उठा और वापस बेडरूम में गया, केवल यह देखने के लिए कि म्यू वानिंग अभी भी गहरी नींद में सो रही है। उसने जल्दी से बड़े करीने से कपड़े पहने, लेकिन फिर ओयांग लुलु को घर के नौकर से बात करते हुए सुना जैसे ही वह सीढ़ी से नीचे गया। लुलु, धनुष उनकी बातचीत में बाधा डालते हुए उनके पास गए। ओयांग लुलु की आंखें तुरंत उसे देखकर चमक उठीं और दुखी होकर मुस्कुरा उठीं। आप शंघाई कब लौटे हो? तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? दो दिन हो गए हैं और ठीक है, मैंने आपको तब से फोन नहीं किया है जब से मैं किसी चीज में व्यस्त हो गया हूं, धनुष मुस्कुराया। कुछ भी हो, मैं तुम्हें फोन करने वाला था, लेकिन पता चला कि तुम यहाँ आ गए। हालांकि आपके सेल फोन का क्या हुआ? ओयांग लुलु गुर्राया। मैं आपको फोन करता रहा, लेकिन उसने कहा कि आप सेवा क्षेत्र में नहीं हैं। क्या आपने इसे फिर से अपनी इंटरस्पेशियल रिंग में डाल दिया? आप मेरे माता पिता की तरह हैं, मुझे अंदर से जानते हैं, लुलु। धनुष ने अपना अंगूठा ऊपर उठाते हुए प्रशंसा की। मुझे यह भी संदेह है कि तुम मेरे पेट में रहने वाले कीड़े बन गए हो, तुम्हें पता है। धनुष की प्रतिक्रिया उसकी पसंद के हिसाब से बहुत थी, लेकिन फिर भी उसने अपनी सुंदर आंखें उस पर घुमाईं। उसने हमेशा की तरह कुशलता से धनुष को गले लगाने के लिए अपने हाथ आगे बढ़ाए और मुस्कुराते हुए कहा, वाह, तुम कीड़ा हो। मुझे अब परवाह नहीं है। जब से तुम वापस आए हो मैंने तुम्हें पकड़ लिया है, इसलिए तुम मेरे साथ बाहर जाओगे। धनुष ने बस मुस्कुरा दिया। नौकर के चले जाने के बाद उसने सिर हिलाया और कहा, ठीक है, चलो टहलते हैं क्योंकि तुम बाहर जाना चाहते हो। इसके अलावा आज मेरे पास करने के लिए कुछ नहीं है। घूमना, शॉपिंग करना, मूवी देखना, डिनर करना, ये आपकी मर्जी है। ठीक है फिर। ओयांग लुलु अंत में मुस्कुराई और उसने धनुष को लगभग घसीटते हुए बाहर भाग लिया। आंगन के बाहर पोर्श को देखते हुए धनुष ने बेपसी से कहा, खैर, क्या यह कार बहुत हाई प्रोफाइल नहीं है? मैं अब काफी प्रसिद्ध व्यक्ति हूं, क्या हमें ध्यान नहीं देना चाहिए? हाँ हाँ हाँ, तो क्या? तुम्हारे पास एक शानदार कार और एक अद्भुत सुंदरी है, तुम किस बात के लिए दुखी हो रहे हो? ओयांग लुलु खिलखिलाकर हंस पड़ा। इसके अलावा तुम अभी भी जवान हो। इसका मतलब है कि जुनून को चारों ओर विकीर्ण करना है ना? ठीक है, चलो चलते हैं, तुम पहिया ले लो और मैं बंदूक बैठा हूं, ठीक है? ठीक तो धनुष का इरादा इस जगह को जल्दी से छोड़ने का था ताकि मुंह वानिंग के जागने और नर्क को टूटने से बचाने के लिए इंतजार किया जा सके। इसलिए उन्होंने सीधे ड्राइवर की सीट ले ली और दरवाजा बंद होने के ठीक बाद कार को बाहर की ओर ले गए। हालांकि हालांकि सड़क बहुत चौड़ी थी, इसे तीन सुपरकारों ने अवरुद्ध कर दिया था। यहाँ क्या चल रहा है? धनुष ने खिड़की नीचे की ओर पूछा। अधेड़ उम्र का आदमी उसका अभिवादन करने गया और सम्मानपूर्वक कहा, ये छोटे गैंगस्टर परेशानी पैदा करना चाहते हैं, इसलिए हम उन्हें रोक रहे हैं, बॉस। अच्छा ऐसा है, बस सुरक्षा गार्डों को सूचित करें और उन्हें सीधे बाहर फेंक दें। धनुष ने हाथ हिलाया और कहा, यह सही है।
कांगजिया ने मुझे कुछ समय पहले फोन किया था और उसने यहाँ के मुद्दों का भी उल्लेख किया था। अब जब मैंने इस हिस्से के सभी विला खरीद लिए हैं तो यहाँ सुरक्षा का काम भी निपटाया जाना चाहिए। अगर वे जाना चाहते हैं तो उन्हें जाने दें। सड़क सबके लिए है। यदि वे अतिचार नहीं करते हैं और विला को परेशान नहीं करते हैं तो सीधे तौर पर उनकी उपेक्षा करें। समझा, अधेड़ उम्र के व्यक्ति ने सम्मानपूर्वक सिर हिलाया। विरंजित बालों वाला युवक जो इस समय जमीन से रेंगकर ऊपर आया था, उसने धनुष को ऐसे देखा जैसे वह उसे निगल जाना चाहता हो। धनुष की बातें सुनते ही वह तुरंत गुस्से से चिल्लाया, अरे, अपनी गांड गाड़ी से उतारो, लड़के। तुम्हारे कुत्ते हमें बेतरतीब ढंग से काटते रहते हैं। आपको मुझे अभी एक स्पष्टीकरण देना चाहिए, अन्यथा यह समस्या खत्म नहीं हुई है। धनुष हंसे बिना नहीं रह सका और बोला, हम सभी यहाँ वयस्क हैं, क्या हम इतने भोले नहीं हो सकते? इसके अलावा आप सभी अपने लुक्स से जज कर रहे हैं, नहीं? क्या आपने स्वयं भी कोई नौ वर्ष की अनिवार्य शिक्षा प्राप्त नहीं की है? क्या तुम कम से कम कुछ गुणवत्ता और गरिमा को बनाए नहीं रख सकते? इसके अलावा अपने आप को कसम खाने से बचाएं क्योंकि इससे आपकी स्थिति कम हो जाएगी। युवक की सांस थम गई। अभिव्यक्ति मुड़ गई, वह गुस्से में फिर से चिल्लाया, क्या बकवास है? मुझमें गुण है या नहीं, इससे तुम्हें क्या लेना देना? यह विला परिसर आपके परिवार का नहीं है, फिर भी आप इतना अहंकारी व्यवहार कर रहे हैं, यहाँ तक कि आपके आदमी भी लोगों को मार रहे हैं। क्या यह स्पष्ट रूप से आपकी गलती नहीं है? धनुष ने चुपके से अंदर की सांस ली और कार से उतरकर युवक के सामने खड़े हो गए। उन्होंने उन्हें गहराई से प्रणाम किया और एक गंभीर अभिव्यक्ति के साथ बात की। फिर मैं अपने कच्चे और लापरवाह व्यवहार के लिए माफी मांगता हूं। मुझे आशा है कि आप मुझे क्षमा कर सकते हैं क्योंकि वे सिर्फ अपना काम कर रहे हैं। यह युवक ने कभी सपने में भी नहीं सोचा था कि धनुष इस तरह का कदम उठाएगा। मूल रूप से वह उस पर हमला करने के बहाने कुछ बहाने बनाना चाहता था, लेकिन वह वह था जो अब असहाय रह गया था। उसके बगल में एक युवक चिल्लाया, अरे, क्या आपको लगता है कि इस तरह की माफी से सब कुछ खत्म हो गया है? इस दुनिया में इतनी अच्छी चीज कैसे हो सकती है? क्षमा करना अच्छा नहीं है तो आप क्या चाहते हैं? धनुष से वापस पूछा। मुआवजा और चिकित्सा, पोषण, मानसिक हानि और काम में देरी पर सभी खर्च युवक ने उपहास किया। क्या तुम अमीर नहीं हो? यहाँ इतने सारे विला खरीद रहे हो? हम आपको ब्लैकमेल नहीं कर रहे हैं, लेकिन मुआवजे में दस लाख का भुगतान ठीक है। मुआवजे में एक मिलियन का भुगतान करना ठीक रहेगा, ओह, धनुष ने अजीब भाव से पूछा। वह पक्का है, युवाओं ने उपहास किया। धनुष अधेड़ उम्र के व्यक्ति की ओर मुड़े और हल्के से बोले, मैं तुम्हें दस लाख लाने के लिए बीस मिनट का समय देता हूं। इसके अलावा पास में एक कैफे है, पैसे वहां भेज दो। सकारात्मक वह आदमी तुरंत अपनी बोली लगाने चला गया। धनुष फिर सामने खड़े चारों युवकों के पास गया और मुस्कुराते हुए बोला, आप चाहते हैं कि मैं मुआवजा दूं तो फिर मेरे साथ कैफे जाने का क्या ख्याल है? हाल ही में चीजें मेरे लिए बहुत उबाऊ रही हैं, इसलिए आप वहां चैट करने के लिए साथ जा सकते हैं। प्रक्षालित बालों वाले युवक ने पोर्श पर एक नजर डाली, लेकिन सामने की सीट पर ओयांग लुलु को देखने के तुरंत बाद होशपूर्वक अपने गाल को ढक लिया। एक पल के विचार के बाद उन्होंने उपहास किया, चलो वहां चलते हैं।
यह मत सोचो कि हम तुमसे डरते हैं। धनुष ने सिर्फ आंखें मूंद लीं और विला परिसर से सीधे बाहर निकलते हुए कार में वापस आ गए। इसके तुरंत बाद चार सुपरकार्स कैफे के बाहर रुकी और धनुष ओयुयांग लुलु को कैफे के अंदर ले आए और सीधे एक शांत कोने में चले गए और चारों युवकों ने उनका पीछा किया। क्या मैं आपसे कुछ पूछ सकता हूँ? लुलु बैठने के बाद धनुष ने मुस्कुराते हुए पूछा। क्या है वह? ओयांग लुलु ने उत्सुकता से वापस पूछा। क्या आप जानते हैं कि क्या यहाँ कोई परित्यक्त फैक्ट्री है? धनुष ने पूछा। यह सबसे अच्छा है कि इसका एक बड़ा क्षेत्र है और यह बहुत ही उजाड़ जगह में स्थित है। ओयांग लुलु ने इस बारे में सोचा और फिर अपना सिर हिला दिया। मुझे पता नहीं है। शंघाई का विकास वस्तुतः हर जगह है। मुझे डर है कि आपको शंघाई के बाहर देखना पड़ सकता है। यह सही है। चांगशी, मुझे अभी अभी याद आया। शंघाई और चांगशी का जंक्शन एक तरह से सुदूर और उजाड़ है। मैं चीनान के साथ दौड़ के खेल में भाग लेता था और मुझे याद है कि मैं एक बहुत बड़ी फैक्ट्री वाले कुछ स्थानों से गुजर रहा था। मैंने तब जिज्ञासावश चीनान से पूछा और उसने कहा कि यह एक परित्यक्त औद्योगिक क्षेत्र था। मुझे बाद में वहां ले चलो, धनुष ने सिर हिलाया। हालांकि आप ऐसी जगह पर क्या करेंगे? ओयांग लुलु से पूछा। धनुष ने कहा, मैं कुछ उपकरणों को परिष्कृत करना चाहता हूं। ओयांग लुलु ने जवाब में सिर हिलाया। जैसे ही वह बोलने वाली थी, उसने अचानक धनुष की जेब में फोन बजने की आवाज सुनी। धनुष एक क्षण के लिए शून्य में देखता रहा। उसने अभी अभी अपना सेल फोन इंटरस्पेशियल रिंग से निकाला। यह काफी अप्रत्याशित था कि अब कोई उसे फोन करे। फिर उसने फोन निकाला और स्क्रीन पर देखा, तुरंत अपने सिर को थपथपाया और मुस्कुराया। काश मैं कुछ भूल गया। यह कहने के बाद उसने उत्तर का बटन दबाया और लीके की आवाज फिर निकली, क्या तुम दिव्य डॉक्टर टैंग हो? मैं हूं। आप आ गए? धनुष ने पूछा। मैं कल दोपहर शंघाई पहुंचा, ली कै ने कहा। मैंने आपको तब कॉल किया था, लेकिन आपका सेल फोन नहीं लग सका। क्या अब हम आपसे मिलने आ सकते हैं, दिव्य डॉक्टर टैंग? आ, अब तुम कहाँ हो? धनुष ने पूछा। ब्लू स्टारफिश मिशन में, ली कै ने उत्तर दिया। धनुष ने एक पल के लिए सोचा और फिर कहा, मुझे पता मैसेज कर दो और मैं बाद में आऊंगा। जब हम मिलेंगे तो हम किसी और के बारे में बात कर सकते हैं। तो ठीक है। आपको परेशान करने के लिए क्षमा करें, डॉक्टर टैंग, ली कै ने उत्साह से कहा। फोन काटने के बाद धनुष ने ओयांग लुलु को देखा और पूछा, खैर, यह ब्लू स्टारफिश हवेली कहाँ है? ओयांग लुलु के जवाब की प्रतीक्षा किए बिना उनके पास बैठे सफेद बालों वाले युवाओं ने तिरस्कारपूर्ण रूप धारण किया और उनका मजाक उड़ाया। हम मैंने सोचा था कि आप बहुत शक्तिशाली व्यक्ति थे, यह पता चला है कि आप ब्लू स्टारफिश हवेली को बिल्कुल भी नहीं जानते हैं। वास्तव में उच्च वर्गीय समाज पहाड़ी पहाड़ी जैसा कुछ भी नहीं है, जैसा कि आप समझ सकते हैं।
धनुष ने बस उस पर एक उदासीन नजर डाली और उसकी आंखें जल्दी से ओयांग लुलु पर वापस चली गईं। ध्यान में बैठे व्यक्ति ने मेज पटक दी और चमकते हुए युवक की ओर देखा। क्या आप बिना किसी चिंता के अपना मुंह चलाने की हिम्मत नहीं करते, या मैं आपको तब तक थप्पड़ मारूंगा जब तक कि आपकी मां आपको पहचान नहीं पाएगी। युवक मूल रूप से ओयुंग लुलु के सामने धनुष को मारना चाहता था और अपनी प्रतिभा का प्रदर्शन करना चाहता था, लेकिन उसने यह उम्मीद नहीं की थी कि यह उसके बजाय उस पर पागल हो जाएगा। उसकी अभिव्यक्ति तुरंत बदसूरत हो गई और उसने धनुष को नीची आवाज के साथ घूरते हुए देखा। हम क्या कायर है, एक औरत के पीछे छिपा है। धनुष ने उदासीनता से उत्तर दिया, आपको पता चल जाएगा कि मैं कायर हूं या नहीं। इसके अलावा उन्हें परेशान करने की कोई जरूरत नहीं है, लुलु। यह सुनकर ओयांग लुलु तुरंत धनुष के इरादे को समझ गए। वह समझ नहीं पा रही थी कि धनुष इन लोगों को पहले एक लाख युआन का मुआवजा क्यों देगा और फिर उन्हें यहाँ क्यों ले आया। अब उसे पता चला कि धनुष उन्हें पैसे देने के लिए इंतजार कर रहा था और फिर उन्हें अहंकार के लिए भुगतान करना था। ब्लू स्टारफिश हवेली शंघाई के दक्षिण पूर्व तट पर स्थित है। यह शंघाई का सबसे खूबसूरत अपस्केल रिसोर्ट क्षेत्र है, जो पैराडाइज मैनर से थोड़ा बेहतर है। इसके अलावा आपको बे पोर्ट तक ड्राइव करने और वहां से नाव लेने की जरूरत है। धनुष ने सिर हिलाया और उठ खड़ा हुआ। ठीक है, पहले वहां चलते हैं। प्रक्षालित युवक अचानक उठा और ताना मारा, दोस्त क्या हो रहा है? क्या आपको बस भागने का बहाना मिला या कुछ और? मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि मुझे तुमसे एक लाख युआन का मुआवजा मिलना चाहिए, समझे? पैसा निश्चित रूप से आपका होगा, लेकिन मैं जल्दी में हूं, इसलिए मेरे पास आपको साथ रखने का समय नहीं है, धनुष ने कहा। यदि आप यहां रहने के इच्छुक हैं तो मैं आपको पैसे देने के लिए किसी को भेजूंगा, लेकिन अगर आप नहीं हैं तो आप मेरे साथ ब्लू स्टार फिश मेंशन जा सकते हैं और मैं अपने मातहत को वहां पैसे भेजने के लिए कहूंगा। बेशक मैं तुम्हारे साथ जा रहा हूं। यदि आप भागते हैं तो हम किससे पैसे मांगेंगे? सफेद बालों वाले युवक के बोलने के बाद उसने सीधे अपना सेल फोन निकाला और एक नंबर डायल किया। दूसरे पक्ष द्वारा उसका फोन उठाए जाने के बाद उसने मुस्कुराते हुए कहा, यहाँ डालोंग है, यंग मास्टर कुन। वैसे भी मैं जिजी और बाकी लोगों के साथ ब्लू स्टार फिश हवेली में खेलने जा रहा हूँ और उम चलो वहां मिलते हैं और बातचीत करते हैं। Asterisk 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 asterisk. Blue starfish हवेली पानी के निकायों से घिरा एक छोटा सा द्वीप था और कई फुटबॉल मैदानों जितना बड़ा था। हालांकि रिसोर्ट का निर्माण असाधारण था। इसने दक्षिणी क्षेत्र में एक बगीचे की विशिष्टता और उत्तरी परिदृश्य की सुंदरता को चित्रित किया। अद्भुत कारीगरी के माध्यम से दोनों के संयोजन ने एक अद्भुत रचना बनाई जो प्रकृति को उत्कृष्ट बनाती है और निहारने के लिए एक दृश्य बन गई। एक मंडप के अंदर वू शाओकुन ने फोन रख दिया, फिर 16 साल से अधिक उम्र की दिखने वाली लड़की को अपने सामने देखा और मुस्कुराते हुए कहा, आप आंटी जुआंग की बीमारी के बारे में अपनी चिंताओं को दूर कर सकती हैं, कायर। मैंने डिवाइन डॉक्टर टैंग के बारे में कुछ सीखा। वह निश्चित रूप से आंटी की बीमारी का इलाज कर सकता है क्योंकि वह मदद करने को तैयार है।
मैं निश्चित रूप से उन्हें सम्माननीय अनुमान के रूप में सम्मानित करूँगा और उनके साथ अपना सर्वश्रेष्ठ व्यवहार करूँगा। धन्यवाद भाई शौकुन, ली कहने कहा। वह आदमी घूमा और दूर नहीं समुद्र तट को देखा। उसकी आँखें समुद्र की सतह पर चली गईं और धीरे धीरे एक सांस ली। कहने से पहले, कयर, डॉक्टर टैंग को आंटी का इलाज करने देना वास्तव में बहुत महत्वपूर्ण है, लेकिन बेहतर होगा कि आप डॉक्टर टैंग को अपने शरीर की भी जाँच करने दें। नौ साल हो गए हैं और आप हमेशा से ऐसी ही दिखती रही हैं। मुझे डर है कि भविष्य में आपके स्वास्थ्य को लेकर समस्याएँ उत्पन्न होंगी। ली कै एक पल के लिए चुप हो गई। वह थोड़ी असहाय दिखी और उसने उत्तर दिया, मैंने पहले ही देश और विदेश के कई अस्पतालों में अपनी स्थिति की जाँच कर ली है। वर्तमान चिकित्सा विज्ञान मेरे शरीर को जो कुछ भी हो रहा है, उसकी जाँच नहीं कर सकता। मुझे डर लग रहा है। वो शौकुन वापस अपने होश में आया और उसकी ओर सख्ती से देखा और कहा, कयर, क्या आंटी की बीमारी का चेकअप परिणाम समान नहीं है? भले ही हम उन्हें दसियों बड़े अस्पतालों में ले आए हों। यदि डिवाइन डॉक्टर टैंग उसकी बीमारी का इलाज कर सकते हैं तो वह निश्चित रूप से आपकी बीमारी का भी इलाज कर पाएँगे। लेकिन अगर आप उससे इस बारे में बात नहीं करना चाहते हैं, जब वह आएगा तो मैं खुद उससे बात कर लूँगा। मुझे परवाह नहीं है कि मुझे उसे कितना भुगतान करना होगा। छोटे बे हार्बर में ग्रे बनियान और सफ़ेद दस्ताने पहने झाओ डोंगफेंग समुद्र तट की पार्किंग में दसियों महँगी लग्जरी कारों को देखते हुए ऊर्जावान दिख रहे थे। यह दिव्य डॉक्टर धनुष थे। यह नाम इतना प्रसिद्ध था कि उन्होंने इसके बारे में लंबे समय तक सुना था। वह 10 बिलियन युआन से अधिक की कुल संपत्ति के साथ मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन के मालिक के रूप में धनुष की एक और पहचान भी जानता था। उसने पहले सोचा था कि वह अपने शेष जीवन में धनुष जैसे महान व्यक्ति से कभी नहीं मिल पाएगा, लेकिन उसे उम्मीद नहीं थी कि धनुष को ब्लू स्टारफिश हवेली के महाप्रबंधक के रूप में बधाई देने के लिए उसे अपने बॉस से नोटिस प्राप्त होगा। वरुण, कार के इंजन के बीच में झाओ डोंगफेंग की आत्मा हिल गई। उसकी निगाहें दूर से तेज गति से दौड़ती चार सुपरकारों पर टिकी थीं। वह तुरंत अपने लाए गए दो कर्मचारियों को संकेत देने के लिए मुड़ा और फिर उनका अभिवादन करने के लिए आगे बढ़ा। नमस्ते, दिव्य डॉक्टर टैंग। जिस क्षण धनुष कार से उतरा, झाओ डोंगफेंग उसे एक नज़र में पहचानने में सक्षम हो गया और उसके दिल में उसका अभिवादन करने के उत्साह को दबा दिया। धनुष ने जवाब में उसे हल्का सा सिर हिलाया और फिर ओयुयांग लुलु की ओर हाथ हिलाया, जो अभी भी आगे की सीट पर बैठा था। फिर उसने पहले वाले से कहा, क्या तुम ब्लू स्टारफिश हवेली से हो? ओयांग लुलु को देखते ही वह आदमी खुद थोड़ा अंदर तक हिल गया। वह शंघाई में महँगे रेस्तरां चलाने वाले व्यवसायी लोगों में से एक थे, इसलिए ऐसा कोई तरीका नहीं था जिससे वह ओयुयांग लुलु की पहचान को नहीं जान पाते। धनुष के साथ उसका रिश्ता कितना घनिष्ठ था, यह देखकर झाओ डोंगफेंग को अचानक लगा कि यह जोड़ी वास्तव में स्वर्ग द्वारा बनाई गई एक परिपूर्ण जोड़ी है। दिव्य डॉक्टर टैंग, मैं ब्लू स्टारफिश मिशन का महाप्रबंधक हूँ।
मैं अपने नियोक्ता के निर्देश के अधीन हूँ। सफ़ेद बालों वाले युवक और तीन अन्य, जो कंधे से कंधा मिलाकर चल रहे थे, ने धनुष पर तिरस्कारपूर्ण दृष्टि डाली। उन्होंने झाओ डोंगफेंग को सीधे तौर पर टोका और गर्व से कहा, हे, उन्हें उनके बॉस ने हमें बधाई देने का आदेश दिया था। हे you Tang boy. आप देखेंगे कि ब्लू स्टार फ़िश मेंशन कुछ ऐसी चीज़ है जिसका हम लोग आनंद ले सकते हैं, लेकिन ऐसा कुछ नहीं है जिसके अंदर आप अपना समय बिताने के योग्य हों। क्या ऐसा है? धनुष ने उदासीनता से जवाब दिया। लेकिन मुझे आपसे चैट करने का मन नहीं है। झाओ डोंगफेंग खुद जानते थे कि सफ़ेद बालों वाला युवक और उसका चार लोगों का गिरोह कौन था। वे शंघाई के स्थानीय नहीं थे। वे बड़े परिवारों से ताल्लुक रखते थे और हाल ही में शंघाई आए थे। हालाँकि उनके नियोक्ता के साथ उनके अच्छे संबंध थे। ब्लू स्टार फ़िश मिशन के महाप्रबंधक के रूप में उनकी पैनी नज़र थी, वह इस युवक और धनुष के बीच बारूद की गंध को कैसे नोटिस नहीं कर सकते थे। हालाँकि धनुष की उदासीनता को देखकर वह थोड़ा झिझका और बोलने के लिए खुद को बहादुर बनाया। यंग मास्टर वू मेरे नियोक्ता ने मुझे डिवाइन डॉक्टर टैंग को लेने का निर्देश दिया। लेकिन मुझे यकीन है कि अगर वह अपने आने वाले कुछ अच्छे दोस्तों को जानता है तो वह निश्चित रूप से खुश और हैरान होगा। प्रक्षालित बालों वाला युवक वू डालोंग अचानक बेहद बदसूरत लग रहा था। झाओ डोंगफेंग की टिप्पणी उनके चेहरे पर एक अदृश्य थप्पड़ की तरह थी। उसने बस धनुष पर तिरस्कारपूर्ण दृष्टि से गोली मारी। वह बेले को अपनी कृपा और उत्कृष्टता का प्रदर्शन करना चाहता था, फिर भी परिणाम एक जोरदार थप्पड़ था। रोष और लज्जा के कारण वह लगभग सीधे बाहर निकल गया। आप नरक को बंद क्यों नहीं करते, सरनेम झाओ? वो डालोंग ने अपनी मुट्ठी बंद कर ली और उसे सख्ती से उठाया। अगर उसके पीछे ब्लू स्टार फ़िश मिशन के दो कर्मचारी नहीं होते तो वह उस आदमी को घूंसा मारता। झाओ डोंगफेंग ने अपनी सांस रोक ली। उसने कभी नहीं सोचा था कि वो डालोंग अचानक उस पर फिदा हो जाएगा। हालाँकि वह केवल अपने क्रोध को भीतर ही दबा सकता था क्योंकि वह युवक की पहचान से डरता था। उसने एक व्यंग्यात्मक मुस्कान बिखेर दी और कहा, मैं तुमसे सच कह रहा हूँ, यंग मास्टर वू। जब आप मेरे बॉस से मिलेंगे तो आप समझ जाएँगे। Divine doctor Tang, proprietor Ouyang, कृपया मुझे बोर्ड पर फॉलो करें, मेरा नियोक्ता आपकी प्रतीक्षा कर रहा है। धनुष ने वू डालोन को चिढ़ाते हुए देखा और ओयांग लुलु का हाथ पकड़कर हँसी उड़ाई और जल्दी से नाव पर कूद गया। वो डालोन हांफने लगा और कई बार हांफने लगा। उसकी नज़र फिर बाकी दो लाठियों पर पड़ी और चिल्लाया, तुम बेवकूफों की तरह क्या देख रहे हो? जल्दी करो और मुझे बोर्ड पर ले जाओ। इतना कहकर वह और अन्य तीनों भी जल्दी से दूसरी नाव पर सवार हो गए। जैसे ही नाव चल रही थी, वो डालोन के साथ रहे युवक ने अचानक अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे लगता है कि हम परेशानी में हैं, भाई डालोन। और यह सिर्फ़ आपकी रोज की परेशानी नहीं है। वो डालोंग ने भौहें चढ़ाने और ठंडे चेहरे के साथ जवाब देने से पहले एक पल के लिए खाली देखा, बस इसे एक बार में थूक दें और अगर आपको कुछ कहना है तो वापस न लें, हाओ जिजी। आप जानते हैं, उस उपनाम झाओ ने उस उपनाम वाले तांग को दिव्य डॉक्टर तांग के रूप में संबोधित किया। हाओ जिजी ने मुस्कुराते हुए कहा, यह किसी ऐसे व्यक्ति की याद दिलाता है जिसकी देश में युवा दिव्य डॉक्टर धनुष के रूप में एक शानदार प्रतिष्ठा है। यह कोई मुद्दा नहीं होता अगर वह केवल कुछ चीनी चिकित्सक हैं, लेकिन उनकी दो अन्य पहचान भी हैं।
आप कुछ सालों से विदेश में हैं और लंबे समय से वापस नहीं आए हैं, इसलिए आपने उसके बारे में कभी नहीं सुना। लेकिन मैं जो कह रहा हूँ, उन दोनों के बारे में बहुत स्पष्ट होने की संभावना है। अन्य दो युवकों का रंग अचानक बदल गया था क्योंकि उन्हें अचानक कुछ याद आया। उनमें से एक कांपने के अलावा और कुछ नहीं कर सका और जल्दी से कहा, नाव रोको और वापस जाओ। तुम्हारे साथ क्या हो रहा है? वो डालोंग गुस्से में उस पर चिल्लाया। अगर आपके पास कहने के लिए कुछ है तो इसे थूक दें। वास्तव में उस लड़के की पृष्ठभूमि क्या है? आपने शानदार टैन कॉरपोरेशन के बारे में सुना होगा, है ना? हाओ जिजी ने मुस्कुराते हुए कहा, वह उस कंपनी का बिग बॉस है, धनुष। इसके अलावा, वह बीजिंग के टैन परिवार के एक शक्तिशाली सदस्य भी हैं। शानदार टैन कॉरपोरेशन और बीजिंग का टैन परिवार। वो डालोन की पुतलियाँ सिकुड़ गईं और उसकी आँखों से खौफ छलक पड़ा। अगर धनुष केवल मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन का मालिक होता तो उसे इतना झटका नहीं लगता, लेकिन बीजिंग का टैंक परिवार एक परमाणु की तरह था जिसने उसके दिल में खौफ पैदा कर दिया। वर्तमान समय में देश के किस प्रमुख परिवार को सबसे बड़ी शक्ति कहा जाता था? निस्संदेह, यह बीजिंग का तान परिवार था। यहाँ तक कि राजधानी हाउस याओ का बहुत बड़ा परिवार भी इस परिवार द्वारा नष्ट कर दिया गया था। चेहरा सफ़ेद और पीला पड़ गया था। वो डालोन ने हाउ जिजी को देखा और पूछा, क्या तुम गलत नहीं हो? वह लड़का वास्तव में हाउस टैन का वंशज है। हाउ जिजी ने सिर हिलाया। उसे ऐसा होना चाहिए। मेरे एक मित्र जो कुछ समय पहले हाउस टैंक के पितामह के अस्सीवें जन्मदिन में शामिल होने के लिए राजधानी गए थे, उन्होंने धनुष को वहाँ देखा। मैं उनसे एक और बात भी जानता हूँ। धनुष को भविष्य में हाउस टैंक का अगला कुलपति होना चाहिए। हाफना। वो डालोंग ठंडी हवा की एक धारा के साथ हांफने से खुद को रोक नहीं सका। खुद एक प्रमुख परिवार के वंशज के रूप में वह स्वाभाविक रूप से तथाकथित वारिसों के साथ हाउस टैंक के सामान्य कनिष्ठों के बीच पहचान में असमानता को जानता था। अगर वे हाउस टैंक के किसी भी अन्य जूनियर्स को नाराज़ करते हैं तो यह थोड़ा मुश्किल होगा, लेकिन अगर वह सरनेम टैंक वास्तव में हाउस टैंक का भावी कुलपति बनने के लिए तैयार किया गया वारिस था तो यह मुद्दा बहुत बड़ा हो जाएगा। इस छोटे से विवाद से उनके पूरे परिवार को फंसाने और उनका दुर्भाग्य बनने की संभावना थी। ये क्या करूँ? हालाँकि यह उसके दिमाग में दौड़ गया और वो डालोन की अभिव्यक्ति इन दसियों सेकंड में हमेशा बदलती रही। उसने आखिरकार अपने दांत पीस लिए और कहा, चलो वापस चलते हैं। इसके तुरंत बाद चारों युवक वापस किनारे पर आ गए और धनुष और ओयांग लुलु को देखा, जो पहले से ही विपरीत तट पर उतरे थे। वो डालोंग एक पल के लिए चुप हो गया और फिर बोला, जीजी और तुम लोग, मुझे आप सभी की कुछ मदद करने की ज़रूरत है। क्या है वह? खाओ जीजी से पूछा। हम में से प्रत्येक दस मिलियन युआन निकालते हैं। हम माफ़ी के प्रतीक के रूप में धनुष को पैसे भेजेंगे, वो डालोंग ने कहा। इसके अलावा आप उसे बताना चाहते हैं कि मुझे बहुत बुरी तरह पीटा गया है, इसलिए मैंने नाव पर मुँह भर खून बहाया और फिर उसे इलाज के लिए अस्पताल भेजा गया। साथ ही उसे बताएँ कि मुझे अचानक एहसास हुआ है कि मैं कितना घमंडी था और अब मुझे इस बात का इतना पछतावा हो रहा है कि मैंने आपको अपनी माफ़ी मांगने के लिए उसके पास भेजा। इस बारे में हालाँकि हाओ जिजी अपनी पहचान को याद करने के बाद धनुष का सामना नहीं करना चाहते थे। उसे डर था कि अगर वह खराब मूड में है तो उसे धनुष के गुस्से का निशाना बनने के दुर्भाग्य का सामना करना पड़ेगा।
फिर भी उसने वो डालोन को मना करने की हिम्मत नहीं की। भले ही उनके परिवार के पास कुछ शक्ति थी, फिर भी यह वो डालोन के परिवार से कम थी। यदि वह इस लड़के के अनुरोध को अस्वीकार कर देता तो संभावना थी कि उसके भविष्य के दिनों को सहन करना बहुत कठिन होता। वो डालोन भौचक्का हो गया और गहरी आवाज में बोला, क्या बात है? आप जाना नहीं चाहते हैं या कुछ और? मैं जा रहा हूं। मैं पैसे को कवर करूंगा। हाओ जिजी को अंदर ही अंदर समर्पण करने के लिए मजबूर किया गया और उन्होंने जल्दबाजी में जवाब दिया। नहीं, वो डालोंग ने अपना सिर हिला दिया। यह मेरे कारण हुआ था, इसलिए आप में से प्रत्येक केवल दस मिलियन निकालेगा क्योंकि आप इसमें शामिल रहे हैं। हालांकि यह मामला किसी और को नहीं सौंपा जा सकता क्योंकि यह हम चारों के रवैये का प्रतिनिधित्व करता है। तभी हाओ जिजी को राहत महसूस हुई। वास्तव में वह थोड़ा व्यथित महसूस कर रहा था जब उसने कहा कि वह पैसे को कवर करेगा क्योंकि उसके पास इतना पैसा नहीं था। अगर वो डालोन सहमत हो गए होते तो उन्हें इसे कहीं से उधार लेने की बहुत संभावना होती। एस्ट्रिस्क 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 एस्ट्रिस्क। द्वीप में ब्लू स्टारफिश मिशन के लैंडिंग पोर्ट पर धनुष और ओयांग लुलु नाव से उतरे ही थे कि उन्होंने दूर से एक पुरुष और एक महिला को आते देखा। 25 साल के करीब का आदमी सुंदर था, जबकि महिला की उम्र केवल 16 साल से अधिक थी और वह सुंदर थी। धनुष बाद वाले ली कै को तुरंत पहचान सकते थे, जिनके साथ उन्होंने पहले एक वीडियो कॉल की थी, जो वह व्यक्ति भी था जिसे वह इस बार देखने आया था। दिव्य डॉक्टर तांग। ली कै ने धनुष की ओर आने के बाद जल्दी से उसे बुलाया। उनका रवैया बहुत सम्मानजनक था। धनुष ने जवाब में थोड़ा सिर हिलाया और फिर पूछा, क्या मैं जान सकता हूं कि तुम्हारी मां कहाँ है? ली कै के बगल में हूं शौकुन स्तब्ध था और उसका दिल असमंजस में था कि उसे हंसना है या रोना है। वह भले ही धनुष से कभी न मिले हों, लेकिन वह उनकी पहचान जानते थे। फिर भी उन्हें उम्मीद नहीं थी कि उन्हें सीधे तौर पर नजरअंदाज किया जाएगा और वे मिलने के ठीक बाद सीधे विषय पर चले गए। हालांकि एक अच्छा प्रभाव देने के लिए उसने लीकै के जवाब का इंतजार नहीं किया और मुस्कुराते हुए हिलाने के लिए अपना हाथ बढ़ाया। नमस्कार डॉक्टर टैंग, मैं इस ब्लू स्टारफिश मेंशन का मालिक हूँ शौकुन हूँ। चाची जुआंग इस समय अतिथि कक्ष में हैं और उनकी स्थिति आशावादी नहीं है। धनुष ने उन्हें ऑब्जर्व करते हुए उनसे हाथ मिलाया। फिर उन्होंने सिर हिलाया और कहा, चलो मैं यहाँ रोगी का इलाज करने आया था, तब से सुख सुविधाओं को छोड़ दें। कृपया रास्ता बताएं, इलाज खत्म होने पर हम बात करेंगे। ठीक है। वो शौकुन के तेज और स्पष्ट उत्तर के बाद वह औरली के धनुष और ओयांग लुलु को अंदर ले गए। इसके तुरंत बाद समूह उस कमरे में आया जहां रोगी रह रहा था। इंटीरियर शानदार ढंग से सजाया गया था और कमरा उज्जवल और विशाल था जिसमें चमेली के फूल हवा में तैर रहे थे। सूरज की रोशनी खिड़कियों से कमरे में आ रही थी, बिस्तर पर लेटी पीली चेहरे वाली पतली महिला को प्रतिबिंबित कर रही थी।
धनुष ने कमरे में प्रवेश करते ही अपनी भौहें टेढ़ी कर ली क्योंकि वह अच्छी तरह से जानता था कि अंदर का तापमान बाहर की तुलना में कुछ डिग्री कम था, फिर भी अंदर कोई एयर कंडीशन या अन्य प्रशीतन उपकरण नहीं था। धनुष ने तुरंत अपनी आध्यात्मिक भावना को मुक्त कर दिया और आसानी से शीतल ऊर्जा के स्रोत को खोज लिया। यह बिस्तर में पड़े मरीज के शरीर से निकल रहा था। कुछ अजीब है, उसने मन ही मन सोचा और सीधे बिस्तर पर चला गया। उसने रजाई को हिलाने के लिए हाथ बढ़ाया और उसकी नाड़ी देखने के लिए उसकी कलाई पकड़ ली। कई मिनट बीतने के बाद उसकी भौहें गहरी हो गईं और वह और भी हैरान दिख रहा था। यह कोई बीमारी नहीं है। काया पूरी तरह स्वस्थ है। यह महिला बीमार नहीं है, ऐसा लगता है कि वह सो रही है। धनुष ने अपनी कलाई ढीली की और ली कैसे पूछा, क्या आप मुझे बता सकते हैं कि आपकी मां को किस तरह की स्थिति का सामना करना पड़ा? मुझे नहीं पता कि उसके साथ क्या हुआ। दिव्य डॉक्टर टैंग ली कै ने अपना सिर हिलाया और कहा, वह कई महीनों से कोमा में है और जीवन समर्थन के लिए पूरी तरह से पैरेंटरल न्यूट्रिशन पर निर्भर है। कुछ भी दिमाग में आता है कि कोमा में गिरने से पहले उसके साथ क्या हुआ? धनुष ने फिर से पूछा। ली क्या गहरे विचार में चली गईं और फिर बोली, कोमा में जाने से पहले कुछ हुआ था। माँ को पूरी रात और दिन दुःस्वप्न आते रहे और लगभग कभी नींद नहीं आई। अगर वह उठी भी तो वह गदगद थी और बड़बड़ाती रही। खून। हर बार जब मैंने उससे पूछा तो उसने मुझे अनदेखा कर दिया। खून। मानो कुछ समझ में आ रहा हो, धनुष ने एक सीलिंग तकनीक डाली और तुरंत अपने ग्लैबेला पर प्रहार किया। कुछ सेकंड के बाद उसका शरीर कांपने लगा जब एक भयानक ताकत ने उसे अचानक मारा, जिससे वह तीन कदम पीछे हट गया और मुंह से खून निकल आया। धनुष। ओयांग लुलु की पुतलियां सिकुड़ गई हैं। वह धनुष की ओर बढ़ी और उसका समर्थन किया। धनुष ने अपने होठों पर लगे खून को पोंछा और बेहद गंभीर दिखे। बिस्तर के पास आने से पहले उसने बिना कुछ बोले अपना सिर हिला दिया। उसकी दृष्टि स्त्री पर पड़ी और वह इस क्षण कुछ उलझा हुआ दिखाई दे रहा था। वह बस घूमना और छोड़ना चाहता था, लेकिन वह आग्रह का पालन नहीं कर सका। ली कै जो हैरान और डरी हुई थी कि धनुष को कुछ हो गया है, उसने जल्दी से पूछा, क्या तुम ठीक हो दिव्य डॉक्टर टैंग? आखिर मेरी मां को हुआ क्या है? धनुष ने एक पल के लिए कुछ सोचा और फिर पूछा, आपके परिवार में और कौन है? आपके पिताजी का क्या? ली कै का मुंह खुल गया, लेकिन उसकी अभिव्यक्ति गंभीर और उदास लग रही थी। वो शौकुन ने उसके कंधे को थपथपाया और मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। ली कै का जीवन काफी दयनीय रहा है दिव्य डॉक्टर टैंग। जब वह सात साल की थी तब उसके पिता की एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी, जबकि उसके माता पिता अनाथ थे, इसलिए आंटी जुआंग और ली कै हमेशा एक दूसरे पर निर्भर रही हैं। आशा के अनुसार धनुष ने गंभीर रूप से आह भरी और बोलते हुए दरवाजे की ओर बढ़ा, बॉस हूँ, कृपया मुझे एक शांत कमरा खोजने में मदद करें। मुझे ली कैसे निजी तौर पर बात करने की आवश्यकता है। ठीक है। वो शौकुन सभी को अगले कमरे में ले गया और खुद से चाय का बर्तन बनाया। धनुष की पेशकश करने के बाद उन्होंने कहा, डॉक्टर टैंग, क्या आप मुझे अभी आंटी जुआंग की स्थिति के बारे में बता सकते हैं?
धनुष ने ऊपर देखा और आह भरते हुए उस पर एक नज़र डाली। आह, अगर मेरा अनुमान सही है, ली कै अभी भी पंद्रह से सोलह साल की होनी चाहिए। और आप बॉस हूँ, आपको कुछ कर्म बंधनों से अवगत कराया गया है और आपके पास जीने के लिए केवल छह दिन शेष रह सकते हैं। इसके अलावा जो लोग रोगी के संपर्क में आते हैं उनका दुर्भाग्य होगा और अप्रत्याशित घटनाओं का सामना करना पड़ेगा। उस शौकुन के हाव भाव बदल गए और उसके अंदर डर पैदा हो गया। उसे उम्मीद नहीं थी कि धनुष ली की स्थिति का अंदाजा लगा पाएगा। वह थोड़ी देर के लिए खामोश हो गया, फिर भारी आवाज में पूछा, डॉक्टर टैंग, इससे आपका क्या मतलब है? रोगी स्वयं समस्याओं का स्रोत है। धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, क्या आपको भी उसमें असामान्यताएं नहीं मिली? उस आदमी ने इसके बारे में सोचा और कहा, आंटी जुआंग के शरीर से एक ठंडी ऊर्जा निकलती है जिससे उसके चारों ओर का तापमान बहुत कम डिग्री तक गिर जाता है। धनुष ने कहा, यह केवल आपकी साधारण ठंडी हवा नहीं है, बल्कि वास्तव में हानिकारक ऊर्जा है, जिसे आपदा की उत्पत्ति और दूसरों के अस्तित्व पर अभिशाप कहा जाता है। मुझे डर है कि वह जिस समय पैदा हुई थी, ठीक उसी समय उसकी किस्मत में लिखा था और उसके सभी परिजनों को मार दिया जाएगा। टिप्पणी ने हु शौकुन को नाराज कर दिया और उसने फटकार लगाई, डॉक्टर टैंग, कृपया कुछ सम्मान करें। आंटी जुआंग के इलाज के लिए हमने आपको आपकी चीनी चिकित्सा विशेषज्ञता के कारण आमंत्रित किया था, न कि भाग्य बताने या कुछ और पर यात्रा करने वाली विशेषज्ञता के कारण। चिकित्सा की कला कुछ रहस्यमय तकनीकों के साथ मिलकर चिकित्सा कौशल को और अधिक पूरी तरह से उठाने में सक्षम हो सकती है। लोग मुझे एक दिव्य चिकित्सक के रूप में क्यों कहते हैं? इसका कारण यह है कि मैं इस तरह की रहस्यमय और गहन तकनीकों के बारे में जानता हूं, धनुष ने कहा। आप मरीज को कई बड़े अस्पतालों में जांच कराने के लिए ले गए हैं, इसलिए आपको उसकी स्थिति के बारे में बिल्कुल स्पष्ट होना चाहिए। ऐसा कोई तरीका नहीं है कि चिकित्सा विज्ञान का वर्तमान स्तर उसकी समस्याओं की जांच कर सके। ली कै ने धनुष को ऐसे देखा जैसे वह अपने उद्धारकर्ता को देख रही हो और जल्दी से पूछा, दिव्य डॉक्टर टैंग, आपके पास अद्भुत कौशल हैं। क्या तुमने संयोग से मेरी मां की स्थिति को समझ लिया है? यह सही है, लेकिन अगर मैं उसे बचाना और उसे जगाना चाहता हूं तो यह एक लंबा आदेश होगा। धनुष ने जबरदस्ती मुस्कराते हुए कहा, मेरी मौजूदा ताकत के साथ ऐसा करना काफी मुश्किल है। ली कै की अभिव्यक्ति तुरंत गंभीर हो गई। उसने धनुष के रहस्यमय चिकित्सा कौशल के बारे में बहुत कुछ सुना था और यह भी सुना था कि इस आदमी ने बहुत से असाध्य रोगियों को ठीक किया था, लेकिन उसने कभी नहीं सोचा था कि उसके पास अपनी मां को जगाने का साधन नहीं है। धनुष ने कहा, मैं रोगी की मदद करने में सक्षम नहीं हो सकता, लेकिन आप कर सकते हैं। यह सिर्फ इतना है कि आपको कुछ कीमत चुकानी होगी। ली कै के चेहरे पर रोशनी वापस आ गई और उसने झट से जवाब दिया, मैं वह करूंगी जो भी करना होगा। लूट हु शौकुन ने बीच में टोका, कुछ चीजें अभी भी मुझे परेशान कर रही हैं, डिवाइन डॉक्टर टैंग। आपने अभी कहा कि आंटी जुआंग दूसरों के अस्तित्व के लिए अभिशाप हैं और वह अपने प्रियजनों को मरवा देंगी, लेकिन कायर अब भी जिंदा क्यों है?
वह उसकी खून की बेटी है और विशेष रूप से उसका सबसे करीबी व्यक्ति है। जो लगभग दस महीने तक अपनी मां के गर्भ में रहे हैं, वे स्वाभाविक रूप से उनके सबसे प्रिय हैं। आप पर ध्यान दें, धनुष ने आह भरी। लेकिन ठीक इसी वजह से ली कै के पास इस बुरे कर्म के प्रभाव को दूर करने की जन्मजात विशेष शक्ति है। हालांकि ईमानदार होने के लिए अब मैं इस बात को लेकर बहुत उत्सुक हूं कि मरीज ने अपने पिछले जीवन में क्या किया था। यह सोचना कि स्वर्ग के नियम और पुनर्जन्म के छह मार्ग इस बुरे कर्म को मिटा भी नहीं सकते। आपने कहा कि चाची जुआन की बीमारी उनके पिछले अवतार द्वारा किए गए बुरे कर्मों के कारण हुई है। हु शौकुन ने विचित्र भाव से पूछा, यह कैसे हो सकता? क्या यह बहुत अविश्वसनीय नहीं है? धनुष ने ली कै को देखा और पूछा, क्या आपको बुरा लगता है अगर मैं यह देखने के लिए बहुत आगे बढ़ जाऊं कि आपकी मां के पिछले अवतार ने किस तरह के कर्म किए हैं और इस तरह के बुरे कर्म उसके वर्तमान जीवन में प्रतिशोध की मांग क्यों करते हैं? ली कै थोड़ी देर के लिए झिझकी और फिर उत्सुकता से पूछा, लेकिन क्या यह संभव हो सकता है? क्या आप मेरी मां के पिछले अवतार दिव्य डॉक्टर टैंग के पिछले कर्मों को देख सकते हैं? मेरे पास स्वाभाविक रूप से मेरे अपने साधन हैं, लेकिन मुझे आपको पहले से बताना होगा कि मरीज के जीवन की खोज करते हुए मैं उसके जीवन के अनुभवों को भी देखूंगा, धनुष ने कहा। निश्चित रूप से यह उसके इलाज से संबंधित एक बड़ा अंतर बना सकता है अगर मैं कारण और प्रभाव का पता लगा सकता हूं। संक्षेप में, कर्म संबंध। ली कहू शौकुन की ओर मुड़ी और उसे एक पूछताछ की नजर से देखा। उस आदमी ने एक पल के लिए सोचा और फिर गंभीर चेहरे के साथ कहा, दिव्य डॉक्टर टैंग, अब सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा उसकी हालत है। जब तक यह उसकी मदद कर सकता है, हम इससे सहमत हो सकते हैं। तो ठीक है, तुम सब यहीं रहो, धनुष ने हल्के से सिर हिलाते हुए कहा। इसके तुरंत बाद वह पिछले कमरे में वापस चला गया और वहां एक आत्मा को आकर्षित करने वाली सरणी की व्यवस्था की। शक्ति में अपनी तीव्र प्रगति के कारण वह कुछ अलौकिक शक्तियों का भी उपयोग कर सकता था, जो अब नसेंट सोल स्टेज विशेषज्ञों के बराबर था। मानव आत्मा को आकर्षित करना और उनके कर्म बंधनों की खोज करना कुछ ऐसा था जिसे कोई साधारण नवजात आत्मा चरण साधक नहीं कर सकता था, यहां तक कि अमर भी इसे प्राप्त करने में सक्षम नहीं थे। लेकिन वह ऐसा करने में सक्षम था क्योंकि वह अमर दुनिया में एक सर्वोच्च व्यक्ति था जिसके पास विभिन्न गहन क्षमताएं थीं। व्यूहरचना करने के बाद धनुष ने तकनीक डाली और अपने आध्यात्मिक ज्ञान का एक अंश तुरंत महिला के मन समुद्र में समा गया। बस उसके पिछले जीवन की यादों के छोटे छोटे अंशों को देखते हुए जब उसकी आध्यात्मिक भावना उसके मन के समुद्र में प्रवेश कर गई तो उसके भीतर एक तीव्र सहानुभूति जाग उठी। यह उस दयनीय जीवन और अनुभव के कारण था जिससे वह गुजरी थी। साथ ही उसके पिछले अवतार के बुरे कर्म और कर्म बंधन बहुत मजबूत थे। कारण फल। धनुष को अंधेरे पाताल में कर्म के सूत्र खोजने में कुछ मिनट लगे। उन्होंने इन कर्म रेखाओं का पालन करते हुए अपने पिछले अवतार की समस्याओं को जल्दी से समझ लिया। फिर भी वह कंपकंपी छोड़े बिना नहीं रह सका और यह जानकर बहुत चौंक गया कि इस महिला का पिछला अवतार एक राक्षसी कृषक था जिसने जबरदस्त अपराध किए थे। स्टार रत्न डोमेन, महामारी शैतान संप्रदाय, रक्त बलिदान।
पाप और हत्याओं की दुनिया में डूबे हुए धनुष के रूप में दो घंटे बिताए गए थे। यदि पृथ्वी पर सबसे गंभीर अपराधियों के हाथ दसियों या सैकड़ों पीड़ितों के खून से लथपथ थे तो यह समुद्र में पानी की एक बूंद के अलावा और कुछ नहीं था और इस महिला के पिछले अवतार की तुलना में कुछ भी नहीं था। यह हत्याओं और जीवन के अरबों क्षेत्रों के नरसंहारों से भरा था। रक्त बहता है और लाल सागर में बदल जाता है। पहाड़ियों की तरह लाशों का ढेर, ग्रह और तारे बह गए थे। उसके गुजर जाने के बाद भी उस स्टार डोमेन पर जीवन के कोई और संकेत नहीं मिले थे। उसके पाप। धनुष ने अपने चेहरे पर एक तीव्र मजबूर मुस्कान के साथ अपनी आँखें खोली। वह एक बार अमर दुनिया में एक सर्वोच्च था और जिसने वहाँ अनगिनत हत्याएँ भी की थीं, फिर भी संख्या और आक्रोश अभी भी जो कुछ उसने देखा उसकी तुलना में बहुत कम था। यह बस बहुत अधिक था, एक ऐसा दृश्य जो अंत में खड़े होने के लिए अपनी नसों और बालों को खो सकता था। महिला के पीले चेहरे को देखते हुए धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे डर है कि अगर आप इस बुरे कर्म से छुटकारा पाने से पहले मुझसे नहीं मिले तो आपको संसार के नौ पुनर्जन्मों से गुजरना पड़ेगा। फिर भी वह इस आधार पर है कि आपकी आत्मा यात्रा में बिखरती नहीं है। अमरों को हत्याओं के कारण बुरे कर्म प्राप्त होते हैं, लेकिन इसे खत्म करने के तरीके हैं। लेकिन आपने नहीं किया और इसके बजाय इसे जमा किया। आपने स्वयं को मजबूत करने के लिए ऐसे बुरे कर्मों का उपयोग करने का भी प्रयास किया। साधना का यह मार्ग वास्तव में दिन के अंत में धनुष को इसका वर्णन करने के लिए कोई अभिव्यक्ति नहीं मिली। ताओ में प्रवेश करने के लिए हत्याओं का उपयोग करना और खुद दाव को साबित करने और पुष्टि करने के लिए और अधिक हत्याएँ करना। अनगिनत काश्तकार और अमर हुए थे, लेकिन कोई भी कभी भी इस तरह के अपमानजनक रास्ते से नहीं गया था या नहीं गया था। यहाँ तक कि इस महिला को हृदयहीन के रूप में वर्णित करना भी एक समझ थी। कुछ देर बाद धनुष दूसरे कमरे में चला गया। फिर उसकी नज़र लीकै पर पड़ी, जो सोफे से उठी और गहरी आवाज़ में उससे बोली, मुझे मामले की सच्चाई का पता चल गया है और मुझे अपने पिछले विचारों को दूर कर देना चाहिए। वास्तव में केवल आप ही हैं जो अपनी माँ को जगा सकते हैं, लेकिन अभी समय नहीं आया है। इसके लिए आपको अपने वर्तमान स्व से एक अलग अस्तित्व बनने की आवश्यकता होगी, जिसमें आपको अपने जीवनकाल को भी बढ़ाने की आवश्यकता होगी। मेरा जीवनकाल बढ़ाना। ली कै दंग रह गई और चुपचाप धनुष की ओर देखने लगी। उसे विश्वास नहीं हो रहा था कि उसने अभी अभी क्या सुना। उसके बगल में हूँ शौकुन भी उसी तरह स्तब्ध था। जिस तरह से उन्होंने धनुष को देखा, वह लगभग किसी ठग को देखने जैसा था, जिसने जनता को गुमराह करने के लिए हर तरह की कोशिश की थी, जो मानते थे कि उनका झूठ असली था। आपने गलत नहीं सुना और न ही आपने मुझे गलत समझा, धनुष ने सिर हिलाया। आपको अपना जीवनकाल बढ़ाना चाहिए या आपके पास जीने के लिए कुछ ही दिन बचे होंगे। बैम। जैसे ही उसकी आवाज फीकी पड़ गई, वो शौकुन ने मेज पटक दी और धनुष पर चिल्लाया, डॉक्टर टैंग, मैंने चीनी चिकित्सा पेशे का हमेशा सम्मान किया है और छोटी उम्र में मैग्निफिसेंट टैंग कॉर्प जैसी बड़ी कंपनी बनाने में आपकी उपलब्धि की हमेशा प्रशंसा की है।
लेकिन भले ही आप हाउस टैंग से आते हैं, फिर भी मुझे आज भी आपसे कहना होगा। हमें अपनी बेतुकी टिप्पणियों से दूर रखें और आंटी जुआंग की स्थिति के साथ कभी मज़ाक न करें। मुस्कुराने से पहले धनुष एक पल के लिए चुप हो गया। उ शाओकुन का गुस्सा उसकी उम्मीद के मुताबिक था क्योंकि वह आदमी आखिरकार बस एक साधारण व्यक्ति था। इस आदमी को बिल्कुल अंदाज़ा नहीं था कि इस दुनिया में ऐसे भी लोग हैं, इस बात से अनजान कि उसके पास खुद ऐसी अद्भुत अलौकिक शक्ति है। व्याख्या, उसे यह ज़रूरी नहीं लगा। वह एक डॉक्टर के रूप में कार्य कर रहा था और उसके पास इलाज का अपना साधन था। चूँकि उस आदमी ने उस पर विश्वास नहीं किया तो यह ली की पसंद पर निर्भर था। वह जुआंग उपनाम वाली इस महिला को जगाने का एकमात्र साधन खो देगा यदि उसने उस पर विश्वास नहीं करना चुना, जिसका अर्थ है कि महिला केवल उसे लेने के लिए मृत्यु की प्रतीक्षा कर सकती थी। इसलिए धनुष की नज़र लीकै के चेहरे पर पड़ी। कुछ शंकाओं और झिझक ने लीकै के दिल को भर दिया। लेकिन दस सेकंड के बाद उसके चेहरे से संदेह और हिचकिचाहट गायब हो गई। वह कुछ हद तक बढ़ती उम्र के मुद्दे पर विश्वास कर सकती थी क्योंकि उसने सोचा था कि इस दुनिया में कई रहस्यमय मामले हैं, जबकि धनुष के पास खुद ऐसे साधन होने की बहुत संभावना थी। इसके अलावा यह अंधविश्वास भी नहीं था। यह उसकी अपनी काया के कारण था, एक उदाहरण जिसे आज के विज्ञान द्वारा समझाया नहीं जा सकता। उसकी मां भी एक और उदाहरण थी। वह जीवित थी, फिर भी उसके शरीर का तापमान जांचने पर थर्मामीटर ने 36.5 डिग्री दिखाया। यहाँ तक कि कई चिकित्सा विशेषज्ञ भी उसके शरीर में द्रुतशीतन ऊर्जा से हैरान थे। मैं आप पर विश्वास करता हूँ, दिव्य डॉक्टर टैंग ली कै ने अकथनीय वैभव बिखेरती आँखों से धीरे से कहा। वो शौकुन की अभिव्यक्ति हालाँकि बदल गई और वह गुस्से में चिल्लाया, कयर डिवाइन डॉक्टर टैंग मज़ाक कर रहा था। कौन संभवतः इस संसार में अपनी आयु बढ़ाने में समर्थ हो सकता है? यहाँ तक कि अगर आप किसी और को लंबा जीवन दे सकते हैं तो यह तभी होगा जब आपको अच्छी स्वास्थ्य सेवा मिले और आप एक अच्छा स्वस्थ जीवन जिएँ। बॉस हूँ ली के रोगी के परिवार के सदस्य हैं। उसने मुझ पर विश्वास करना चुना, इसलिए रोगी की स्थिति पर विचार करना मेरा दायित्व है। धनुष ने हाथ हिलाया और कहा, मैं जिस तरीके का उपयोग करता हूँ वह आपके लिए समझ से बाहर हो सकता है, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है जिससे आप रोगी के इलाज में मदद कर सकें। इसलिए कृपया पीछे हटें। वो शौकुन के दिल के अंदर गुस्सा जल गया। अगर यह इस आदमी की पहचान नहीं होती तो वह धनुष के चेहरे पर थूक देता। मौसी जुआंग का उसके साथ कोई खून का रिश्ता नहीं था, लेकिन वह याद करती रही कि कैसे उसने दस से अधिक वर्षों तक उसकी देखभाल की थी। अतीत में जब हु परिवार को अपने व्यवसाय में बड़ी समस्याओं का सामना करना पड़ा तो वह वह थी जिसने अपने परिवार की कंपनी की स्थिति को सुधारने के लिए बड़ी पूंजी लगाकर संकट को दूर करने में मदद करने के लिए संघर्ष किया। यहाँ तक कि उनके पूर्व पति की मृत्यु का संबंध भी तब उनके परिवार की स्थिति से था। यही कारण है कि उन्होंने हमेशा उसे अपने परिवार के सदस्य के रूप में माना, भले ही वे खून से संबंधित नहीं थे, अपने खून से ज़्यादा करीब थे। हालाँकि धनुष, जिसे पूरे देश में लोगों द्वारा एक दिव्य चिकित्सक के रूप में सम्मानित किया गया था, ने उसकी स्थिति के बारे में एक मज़ाक उड़ाया। यह वास्तव में उनके लिए असहनीय था।
उ शौकुन ने धनुष की उदासीनता और गुस्से को अपने दिल में दबाते हुए एक गहरी सांस ली। फिर उन्होंने एक एक शब्द पर ज़ोर देते हुए कहा, धनुष आंटी जुआंग के साथ मेरा कोई खून का रिश्ता नहीं हो सकता है, लेकिन वह मेरे लिए एक माँ की तरह हैं। जब से मेरी माँ गुजरी हैं, तब से वह मुझे अपने बेटे की तरह ट्रीट कर रही हैं। आप कैर से पूछ सकते हैं, मैं हमेशा आंटी जुआंग और कैर के साथ रहा हूँ जब भी हमने नए साल का त्योहार मनाया। यहाँ तक कि मेरे दादाजी और मेरे बूढ़े भी लोगों को हमारे निवास में इसे मनाने के लिए लाने के लिए भेजेंगे। अगर आप कोई और थे तो मैं समझाने की जहमत नहीं उठाऊँगा, लेकिन आप वह धनुष हैं, इसलिए मुझे उम्मीद है कि आप समझ सकते हैं। मैं कोई अजनबी नहीं हूँ और न ही मैं एक दर्शक हूँ, इसलिए मैं पीछे नहीं हटूँगा। मुझे उसके इलाज की पूरी प्रक्रिया को समझने की ज़रूरत है। क्या ऐसा है? धनुष ने उदासीनता से उसकी ओर देखा और फिर लीके की ओर देखने लगा। लड़की ने झट से सिर हिलाया। यह सही है, दिव्य डॉक्टर टैंग। माँ के अलावा भाई शौकुन वास्तव में मेरे अब तक के सबसे करीबी रिश्तेदार हैं। जब वह बच्चा था तो माँ ने कई वर्षों तक उसे अपने बेटे की तरह पाला। वह वास्तव में हमारे लिए परिवार के सदस्य हैं। पुष्टि सुनने के बाद धनुष ने जवाब में थोड़ा सिर हिलाया। उसने हु शौकुन की ओर देखा और कहा, मरीज़ को इलाज के लिए एक बहुत ही मूल्यवान दवा की ज़रूरत है, जिससे मुझे काफ़ी शारीरिक और मानसिक मेहनत खर्च करनी पड़ेगी। चूँकि आप रोगी को एक रिश्तेदार के रूप में मानते हैं, मुझे लगता है कि उपचार शुल्क के रूप में 100 मिलियन युआन इतना अधिक नहीं है, नहीं। क्षमा। हु शाओकुन को अपनी बात पर विश्वास नहीं हो रहा था और उसने धनुष की ओर अविश्वास से देखा। वह लगभग कूद गया और कुछ शाप चिल्लाया। आंटी जुआन के इलाज के लिए 100 मिलियन युआन। क्या यह कोई चमत्कारी अमृत है जिसकी कीमत इतनी अधिक है? धनुष ने अपनी भौहें उठाईं और हल्के से पूछा, क्या बात है? क्या यह बहुत महँगा है और आपको यह पसंद नहीं है? अगर यह आपके लिए बहुत महँगा है तो मैं इलाज जारी नहीं रखने का विकल्प चुन सकता हूँ। ली ने हु शौकुन और फिर धनुष पर एक नज़र डाली। हिचकिचाहट के बाद उसने कहा, कयर आपको 100 मिलियन युआन देगा, दिव्य डॉक्टर टैंग। जब तक आप मेरी माँ को ठीक कर देंगे, तब तक मैं आपको और अधिक मूल्यवान उपहार दूँगा। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पास वास्तव में पैसा है। ठीक है, मैं अपना इलाज जारी रखूँगा और कीमत खोलूँगा, धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, वास्तव में पैसा मेरे लिए अर्थहीन है, लेकिन बॉस हूँ मुझ पर भरोसा नहीं करते हैं, इसलिए मुझे अधिक मांगने के लिए दोष न दें। मुझे ब्लू स्टारफिश मिशन के उनचास परसेंट शेयर चाहिए। फुफकार। हल्का सा आभास होने के बावजूद वो शौकुन ने यह कल्पना करने की हिम्मत नहीं की कि धनुष की भूख इतनी अधिक थी। ब्लू स्टारफिश मिशन के उनचास परसेंट शेयर। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि इस प्रतिष्ठान का कुल शुद्ध मूल्य दो बिलियन से अधिक था, फिर भी वह वास्तव में। ली के कुछ सेकंड के लिए खामोश हो गई और धीरे से बोली, मेरे परिवार की कुल संपत्ति तीन दशमलव छह बिलियन है, डिवाइन डॉक्टर टैंग, जिसके बारे में मुझे अभी हाल ही में पता चला है। यदि आप मेरी माँ की स्थिति को पूरी तरह से ठीक कर सकते हैं तो मैं यह सब आपको हस्तांतरित कर दूँगा। लेकिन क्या आप इस मामले में भाई शौकुन को खींचना बंद कर सकते हैं?
तीन दशमलव छह अरब। धनुष ने आँखें मूंद लीं और अपना सिर हिलाते हुए कहा, मैंने तुमसे पहले ही कहा था कि धन मेरे लिए अर्थहीन है। मुझे ब्लू स्टारफिश मेंशन के केवल उनचास परसेंट शेयर चाहिए। अगर वह सहमत हैं तो मैं आपकी माँ का इलाज करते समय उनकी राय को नजरअंदाज नहीं करने का विकल्प चुन सकता हूँ। लेकिन अगर वह ऐसा नहीं करता है तो इसका मतलब है कि उसने आपको और आपकी माँ को कभी परिवार का सदस्य नहीं माना। इस प्रकार उसके पास यह जानने की योग्यता नहीं है कि मैं उपचार के साथ कैसे आगे बढ़ूं। वो शौकुन फिर से गहरी हांफने लगा। धनुष के उदासीन चेहरे को देखते ही उसकी आँखें इस क्षण थोड़ी रक्तमय हो गईं। उसके भीतर पछताना भर गया। वह इस आदमी से सवाल नहीं करता अगर वह जानता था कि यह ऐसी स्थिति में विकसित होगा। लेकिन क्या वो खुद नहीं थे जो बड़ी बड़ी बातें करते थे कि वो किसी की उम्र बढ़ा सकते हैं? क्या उसने यह नहीं कहा कि उसके पास आंटी जुआंग का इलाज करने का साधन है? फिर हो सकता है कि उसे उपचार जारी रखने दें, क्योंकि अगर यह पता चला कि वह उसे ठीक नहीं कर सकता है तो किसी भी चीज के बारे में चिंता करने में देर नहीं होगी। लेकिन फिर भी ब्लू स्टारफिश मिशन का उनचास परसेंट शेयर, यह पूरा रिसोर्ट पूरी तरह से अकेले उसके स्वामित्व में हो सकता है, फिर भी यह वह सारी दौलत थी जो उसे अपने परिवार से विरासत में मिली थी। वो फैमिली बहुत सारी संपत्ति वाला एक बड़ा परिवार था, लेकिन उसके अभी भी दो बड़े भाई थे। इन तीनों भाइयों को परिवार की संपत्ति के कारण टकराने से रोकने के लिए पितृपक्ष ने परिवार की संपत्ति को पहले से विभाजित कर दिया, जिसमें परिवार की कुल संपत्ति को तीन भागों में विभाजित किया गया और तीनों भाइयों को बराबर का हिस्सा मिला। मामले में उसने ब्लू स्टारफिश हवेली के उनचास परसेंट शेयर धनुष को दे दिए तो उसका व्यक्तिगत नुकसान सहन करने के लिए बहुत बड़ा होगा, है ना? हालाँकि अगर धनुष वास्तव में आंटी जुआंग को ठीक कर सकता था और उसने अब हार मान ली तो उसे डर था कि उसकी अंतरात्मा की निंदा की जाएगी और वह अपना शेष जीवन दर्द और पछतावे में बिताएगा। क्या हूँ एस्ट्रिस्क थेर एस्ट्रिस्क कर। वह गुस्से में अंदर ही अंदर कोसता रहा, लेकिन उसने अपना मन बना लिया। यदि वह इसे खो देता है तो वह फिर से धन अर्जित कर सकता है, लेकिन यदि आंटी जुआंग की मृत्यु हो जाती है तो वह अपनी मां को खो देगा। अपने संकट को सहन करते हुए वू शाओकुन ने कहा, धनुष, मैं ब्लू स्टारफिश हवेली के उनचास परसेंट शेयरों को आपको स्थानांतरित करने के लिए सहमत हूं, जब तक कि आप आंटी जुआंग की बीमारी का इलाज कर सकते हैं। किनारे पर ओयांग लुलु ने स्पष्ट रूप से हस्तक्षेप किया। अरे, अगर धनुष रोगी की बीमारी ठीक नहीं कर सकता तो मैं तुम्हें पैराडाइज मैनर दूँगा। आपके पास है इस पर मेरे शब्द। वो शौकुन अंदर से हिल गया था और उसके चेहरे पर एक अविश्वसनीय रूप दिखाई दिया। वह पहले से ही जानता था कि ओयांग लुलु पैराडाइज मैनर का मालिक था, फिर भी उसने कभी उम्मीद नहीं की थी कि धनुष पर उसका भरोसा इतना अधिक है। पैराडाइज मैनर की कुल संपत्ति ब्लू स्टारफिश मेंशन जितनी अच्छी नहीं हो सकती है, लेकिन यह उतनी दूर भी नहीं थी। क्या अधिक है, उसे जुए की हिस्सेदारी के रूप में केवल उनचास परसेंट शेयरों की आवश्यकता थी। परिणाम की परवाह किए बिना यह अभी भी एक जीत थी। फिर मैं सहमत हूं, हु शौकुन ने अपनी मुट्ठी भींची और गंभीरता से जवाब दिया। धनुष मुस्कुराया और ओयांग लुलु को खुशी से देखा। फिर उसने सिर हिलाया और कहा, कृपया मेरे साथ अगले कमरे में आओ, लीक है।
मैं भी जा रहा हूँ, वू शौकुन ने तुरंत कहा। मैं उसके जीवन को लंबा करने जा रहा हूँ और उसके जीवन काल को बढ़ाने जा रहा हूँ, आप पर ध्यान दें, धनुष ने हाथ हिलाया और समझाया। किसी भी बाहरी व्यक्ति के लिए साधन जानना असंभव है, इसलिए आप हमारा अनुसरण नहीं कर सकते। लेकिन जब मैं रोगी का इलाज कर रहा हूँ तो आप उपस्थित हो सकते हैं। वो शौकुन ने एक पल के लिए सोचा और बिना कुछ कहे सिर हिलाया। इसके तुरंत बाद कमरे में केवल हु शौकुन और ओयुयांग लुलु ही बचे थे। हु शाओकुन खुद लंबे समय से ओयांग लुलु के आकर्षक और सुंदर दिखने के कारण उसके प्रशंसक थे और वह हमेशा उसका पीछा करना चाहते थे। लेकिन वह आंटी जुआंग को दुनिया भर के प्रमुख अस्पतालों से संपर्क करने में मदद कर रहा था, इसलिए उसके पास आगे बढ़ने का समय नहीं था और उसने अब तक इसमें देरी की। हालाँकि फूल का पहले से ही एक मालिक था, जिसमें मालिक खुद वह नहीं था जिसे वह भड़का सकता था, इसलिए वह केवल अंदर आहें भर सकता था और चुपचाप हार मान सकता था। ओयांग लुलु के खूबसूरत चेहरे को देखते हुए वो शौकुन ने धीरे से कहा, मुझे पता है कि आप और धनुष प्रेमी हैं, सुश्री ओयांग, लेकिन क्या आपके लिए यह उचित है कि आप उसे खुश करने के लिए पैराडाइज मैनर का उपयोग करें? ओयंग लुलु ने जवाब में कंधा उचकाया और मुस्कुराते हुए कहा, यह मेरा इरादा नहीं था। अगर ऐसा करने से उसे बहुत खुशी होगी तो मैं उसे एक बार में यह देने को तैयार हूँ और उसे वह करने देना चाहता हूँ जो वह इसके साथ चाहता है। थोड़े बदले हुए भाव के साथ वो शाओकुन ने मुस्कुराते हुए ओयांग लुलु को टेढ़ी भौहों से देखा और नाखुशी से जवाब दिया, आपने अभी कहा किया। मुझे पता है कि आपके मन में क्या है। वो शौकुन ओयांग लुलु ने उसे बीच में रोका और मुस्कुराते हुए कहा, मैंने कहा कि मैंने उसे खुश करने के लिए पैराडाइज मैनर का इस्तेमाल नहीं किया। इसका कारण यह है कि मुझे उस पर पूरा भरोसा है। हालाँकि यह भी निश्चित है कि मैं वास्तव में उम्मीद कर रहा हूँ कि वह शर्त हार सकता है, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो मैं उससे पूरी तरह से समर्थन करने की मांग कर सकता हूँ। अब हु शौकुन की भौहें इतनी तन गईं कि उसने अपना सिर हिलाया और आहें भरी। अगर ऐसा होता है तो मुझे वास्तव में आपके लिए खेद होगा। पैराडाइज मैनर का वार्षिक लाभ काफी अधिक होना चाहिए, आपके खर्च को कवर करने के लिए पर्याप्त से अधिक होना चाहिए। लेकिन इसे एक आदमी को क्यों दें, हालाँकि वह आपको ऊपर ले जा सकता है। मुझे पता है कि धनुष की पहचान सामान्य नहीं है, लेकिन क्या आपको नहीं लगता कि अगर आप अपनी आय के साथ अपने खर्च का समर्थन कर सकते हैं तो आपकी अधिक गरिमा होगी? आप जानते हैं, मैं अंत में समझता हूं कि धनुष ने एक बार मुझसे क्या कहा था कि धर्मनिरपेक्ष दुनिया के अन्य लोगों के साथ आंख से आंख मिलाकर देखना वास्तव में बहुत मुश्किल है। शौकुन, आपको लगता है कि आप धनुष के बारे में सब कुछ जानते हैं, लेकिन क्या आप वास्तव में उसे गहराई से जानते हैं? बहरहाल इसे छोड़ दें। शुरू से ही इस विषय पर बोलना व्यर्थ है। मुझे यकीन है कि धनुष के इलाज के बाद आप इसे समझ पाएंगे। वू शाओकुन ने अब बात नहीं की, हालांकि उस समय उसे ओयांग लुलु के साथ वास्तव में सहानुभूति थी। शब्दों में यह था कि प्रेम में स्त्रियां अपनी बुद्धि खो सकती हैं और उन्हें विश्वास नहीं होता था, लेकिन अब उन्होंने इसका प्रत्यक्ष अनुभव किया। यह एक अंधविश्वास की तरह था, प्रेम पीड़ित मूर्खता से अलग कुछ नहीं। अगले कमरे में धनुष मेज की ओर चला गया जैसे ही उसने एक सीट ली और जल्दी से साधना कला का एक सेट लिखा। हालांकि उसने इसे तुरंत ली कै को नहीं दिया, लेकिन रहस्यपूर्ण तरीके से कहा, आप हु शाओकुन के बारे में क्या सोचते हैं जो मुझे ब्लू स्टारफिश हवेली का उनचास परसेंट दे रहा है?
ली क्या धीरे से जवाब देने से पहले कुछ सेकंड के लिए चुप रही, भाई शौकुन का कोई पक्ष नहीं है जिस पर इस संबंध में संदेह किया जा सके। ठीक है, कम से कम मेरे और मेरी माँ के लिए। लेकिन मैं समझता हूं कि आप मुझसे क्या सुनना चाहते हैं। मुझे इससे ज्यादा कुछ नहीं चाहिए कि वह व्यवसाय के उनचास परसेंट शेयर खो देगा और फिर वह मुझसे मुआवजा मांगेगा। लेकिन मुझे विश्वास है कि वह ऐसा कभी नहीं करेंगे। बिल्कुल। क्या होगा अगर मैं वास्तव में तुम्हारी मां को ठीक कर सकता हूं? धनुष ने मुस्कुराते हुए पूछा। अगर ऐसा होता है तो मैं उसके नुकसान की भरपाई के लिए अपने धन का उपयोग करने जा रहा हूं, ली कहने कहा। धनुष ने थम्स अप दिया और तारीफ की। वो शौकुन बहुत गुस्से में है, फिर भी वह ब्लू स्टार फिश हवेली के उनचास परसेंट शेयरों के लिए आपकी मां के जीवन का आदान प्रदान करने के लिए सहमत हो सकता है। उन्होंने खुद को बहुत अच्छा इंसान साबित किया है, लेकिन उस पर आपका भरोसा भी मुझे दिखाता है कि आप दोनों किस तरह के इंसान हैं। चिंता न करें, मैं उन शेयरों को नहीं लूंगा, भले ही मैं तुम्हारी मां की बीमारी का इलाज कर सकूं। हालांकि वह 100 मिलियन युआन भुगतान अभी भी पर्याप्त नहीं है। आगे के इलाज में काफी खर्च आएगा। आप वास्तव में महान अच्छे डॉक्टर हैं, जैसा कि अफवाहें बाहर हैं, दिव्य डॉक्टर टैंग ली कैने ईमानदारी से आंखों में रोशनी के साथ कहा। मैं और भी आश्वस्त हूं कि अब आप मां को ठीक कर सकते हैं। ठीक है, मुझे चापलूसी छोड़ दो और इस साधना कला को याद करो जो दिल और दिमाग पर जोर देती है। बाद में मैं तुम्हें कुछ और सिखाने जा रहा हूं, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। मन की खेती कला। ली कै ने उत्सुकता भरी नजरों से कागज को देखा। उसने इसे गंभीरता से पढ़ा और आश्चर्य से पूछा, क्या आपने अभी कहा कि यह एक साधना कला है, दिव्य डॉक्टर टैंग? साधना और यह ट्रू क्यूरी वास्तव में क्या है? क्या यह मार्शल दुनिया के उन विशेषज्ञों की तरह है? है, आखिरकार कहा और किया जाता है। वास्तव में आपके पास काफी अच्छी किस्मत है, आप जानते हैं, धनुष ने आह भरी। तो तुम्हारी मां भी है, जब से तुम दोनों मेरे पास दौड़ते हो। मैं वास्तव में आप दोनों के लिए बहुत खुश हूं। यदि कुछ है तो बस इस चित्त साधना कला को याद करें जो मैंने आपको सिखाई थी। लेकिन आप किसी और आत्मा को कभी नहीं बता सकते हैं, भले ही वह वही हो जिस पर आप हो शौकुन की तरह सबसे ज्यादा भरोसा करते हैं। इसके अलावा एक और वादा है जो मैं आपसे लेना चाहता हूं। एक गंभीर अभिव्यक्ति के साथ ली कै ने गंभीरता से कहा, फिर मैं कभी भी दूसरों को वह नहीं दूंगा जो आपने मुझे अभी अभी सिखाया है, दिव्य डॉक्टर टैंग। और कृपया मुझे बताएं, मुझे आपसे और क्या वादा करने की आवश्यकता है। धनुष ने कहा, इस जीवन और इस दुनिया में आपको बीजिंग के हाउस टैंग के साथ कभी दुश्मन नहीं बनना चाहिए। इसके अतिरिक्त आपको यह याद रखना चाहिए कि आप मुझ पर एहसानमंद हैं, जो इस बात के बराबर है कि आप पर हाउस टैंग का बहुत बड़ा एहसान है। अगर भविष्य में हाउस टैंग मुसीबत में है तो आपका दायित्व बनता है कि आप एक बार उनकी मदद करने की पूरी कोशिश करें।
मैं ली कै प्रतिज्ञा करता हूं कि जब तक यह मेरी शक्ति के भीतर है, मैं कभी पीछे नहीं हटूंगा और ऐसी स्थिति उत्पन्न होने पर टैंग परिवार की उपेक्षा नहीं करूंगा। आपने मुझे बताया था कि मेरा केवल एक बार टैंग परिवार की मदद करने का दायित्व है, लेकिन मैं आपके सामने प्रतिज्ञा करता हूं कि मैं उनकी तीन बार मदद करूंगा, अगर मुझमें क्षमता होगी। ली कै की प्रतिज्ञा धनुष की संतुष्टि के लिए काफी थी, इसलिए उन्होंने सिर हिलाया और कहा, ठीक है, फिर पहले मैं आपको सिखाऊंगा कि इस साधना कला का अभ्यास कैसे करें। दो घंटे बिताने के बाद धनुष ली कै को खेती के सभी पहलुओं से अवगत कराने में सक्षम थे। निश्चित रूप से यह उसकी खुद की बुद्धिमत्ता के लिए भी धन्यवाद था कि वह ट्रू एसेंस एनर्जी के लिए सर्कुलेशन रूट को जल्दी और पूरी तरह से याद कर सकती थी और एक्यूपंक्चर से ऊर्जा को गुजरना चाहिए। इस लाइफ एसेंस पिल को लें और मन की साधना कला का विकास करना शुरू करें जो मैंने अभी आपको सिखाया है। और ध्यान रखें कि ऐसा करते समय आपको अपने दिल और दिमाग को केंद्रित और शांत करना चाहिए। धनुष ने दीर्घायु की गोली निकाली और लीकै को सौंप दी। जीवनसार गोली। औषधीय गोली का पहलू लीकै के ज्ञान से बाहर था, लेकिन उसने इस समय धनुष पर विश्वास करना चुना और बिना किसी हिचकिचाहट के इसे सीधे निगल लिया। आह! प्रचंड गर्मी की लहरें उसके गले से नीचे उसके पेट में लुढ़क गईं और वह ऐसी रहस्यमय स्थिति के कारण चिल्लाए बिना नहीं रह सकी। अपने दिमाग को भटकने मत दो और जो मैंने अभी तुमसे कहा है उसे तुरंत करो, धनुष ने गहरी आवाज में आदेश दिया। ली कै ने जल्दी से अपने दिमाग पर काबू पाया और उस पर ध्यान केंद्रित किया। समय बीतता गया। जब सात घंटे बीत गए, ली कै का शरीर अचानक हिल गया। उसने अपनी आंखें खोली और अपने शरीर से बदबू को सूंघ सकती थी। धनुष ने एसेंस एमेसिंग पिल निकालने में संकोच नहीं किया और उससे कहा, आपके सिस्टम से बदबू आ रही है, लेकिन ऐसा आपके शरीर से निकलने वाली अशुद्धियों के कारण होता है। मैं जानता हूं कि तुम्हें साफ सफाई पसंद है, लेकिन अभी उसके लिए समय नहीं आया है। पहले इस सार संचय गोली को लें, मैं आपको साधना पथ पर कदम रखने में मदद करूंगा। ली कै ने अपने गाल को थोड़ा गर्म महसूस किया क्योंकि उसने नहीं सोचा था कि वह अपने सिस्टम में इतनी सारी अशुद्धियों के कारण इतनी गंदी थी। हालांकि धनुष की प्रतिक्रिया देखने के बाद उसने पाया कि वह आदमी उसके शरीर से आने वाली बदबू से परेशान भी नहीं लग रहा था। तभी उसे आखिरकार राहत महसूस हुई। उसने एसेंस एमेसिंग पिल ली और उसे एक ही बार में निगल लिया। रात फिर पलक झपकते ही आ गई। जब उसने फिर से अपनी आंखें खोली तो उसके होंठ कुछ बार फड़फड़ाए और उसकी आंखों में चमक आ गई। उसने महसूस किया कि उसके शरीर में शक्ति स्पष्ट थी और वह पहले से कहीं बेहतर आकार में महसूस कर रही थी। धनुष, जो उसके सामने आलथी पालथी मारकर बैठा था, ने अपनी बीच की अंगूठी से एक जेड की बोतल निकाली और लीकै को सौंप दी। यहाँ कुछ लाइफ एसेंस पिल्स हैं। आपको बिना चुके हर दिन एक लेना चाहिए। बाद में मैंने तुम्हें सिखाई हुई चित्त साधना कला के अनुसार साधना आरंभ करो। लाइफ एसेंस की इन सभी गोलियों का सेवन करने के बाद मुझसे सीधे संपर्क करें, क्योंकि वह समय आपकी मां के इलाज का होगा। ली क्या उठी और उसकी नाक थोड़ी थोड़ी हिल गई। फिर उसने कहा, मैं आपके निर्देशों को ध्यान में रखूंगी, दिव्य डॉक्टर टैंग। लेकिन क्या आप कृपया थोड़ी देर प्रतीक्षा कर सकते हैं? मैं मैं एक शॉवर लेना चाहता हूं। धनुष ने एक फीकी मुस्कान बिखेरी और हाथ हिलाया। अब काफी देर हो चुकी है।
मैं अब और नहीं रुकूँगा। जाओ और नहा लो। जब आप लाइफ एसेंस की गोलियाँ खा लेंगे तब मैं आपसे मिलने वापस आऊँगा। लेकिन देर हो चुकी है और मैंने आज भी आपको खाते हुए नहीं देखा, दिव्य डॉक्टर टैंग बोलने से पहले ली क्या हिचकिचाई। अगर कुछ है तो तुम कुछ देर और क्यों नहीं रुक जाते और यहाँ भोजन कर लेते हो? मैं भाई शौकुन से कहूँगा कि वह तुम्हें एक कमरा उपलब्ध करा दे ताकि तुम यहाँ रात बिता सको। धनुष अस्वीकार करने ही वाला था, लेकिन तभी अचानक उसे याद आया कि म्यू वानिंग अभी भी ब्लू स्टार विला में था, जबकि वह अभी ओयांग लुलु के साथ था। आज रात इस शाही महिला को छोड़ने का कोई रास्ता नहीं था, लेकिन भगवान जानता था कि क्या होगा अगर वह उसे ब्लू स्टार विला ले जाए और वहाँ मुँह वानिंग से मिले। तो ठीक है, मैं यहीं रात बिताऊँगा, धनुष आखिरकार मान गया और जाने के लिए मुड़ गया। इस समय हु शौकुन कमरे के बाहर दालान में एक चिंतित अभिव्यक्ति के साथ आगे पीछे टहल रहा था। धनुष और ली के दिन भर कमरे से एक बार भी बाहर नहीं निकले थे, जिससे वह बेचैन था। चरमराहट। जैसे ही दरवाजा खुला, वो शौकुन कांप उठा और धनुष को अंदर से बाहर आते देखने के लिए ऊपर देखा। उसने फिर झट से पूछा, आंटी जुआंग कैसी हैं? क्या वह अभी तक ठीक हुई है? मैंने पहले ही आपको पहले ही बता दिया था कि मैं रोगी का इलाज नहीं कर सकता, फिलहाल वरना ली कै को नुकसान होगा, है ना? धनुष ने उत्तर दिया। लेकिन कोई चिंता नहीं, मैं कुछ दिनों में इलाज शुरू कर सकता हूँ। तो तुम पूरे दिन क्या कर रहे हो? हु शौकुन ने झट से पूछा। ली कै इसी समय धनुष के पीछे के दरवाजे से बाहर निकली। उसने हु शौकुन की तरफ देखा भी नहीं और जल्दी से बाथरूम की ओर भागी। यह बदबू। हु शौकुन ने गहरी भौहें खींची और अपनी नाक को चुटकी में लेने के लिए हाथ उठाया। तीव्र बदबू ने उसे उल्टी करने का आग्रह किया। वह हैरान था कि वास्तव में लीके के शरीर से बदबू आ रही थी। वह उसे स्वच्छता के प्रति उसके प्रेम के बारे में जानता था। वह आमतौर पर नहाती थी, भले ही उसे थोड़ा पसीना आता था और सुगंधित इत्र के साथ खुद को छिड़कती थी। और फिर भी आज वह इतनी बदबूदार कैसे हो गई? ठीक है, घूरना और खाली घूरना बंद करो, है ना? धनुष ने कहा। ली क्या ठीक है। उसके शरीर की अशुद्धियों को दूर करने के लिए मैं बस एक विशेष साधन का प्रयोग करता हूं जो उसके लिए बहुत लाभदायक होगा। साथ ही हम आज रात यहाँ ठहरे हैं, इसलिए कृपया हमारे लिए एक कमरे की व्यवस्था करें। यह सुनकर हु शौकुन को राहत महसूस हुई। हालांकि वह अभी भी इस बात को लेकर बहुत उत्सुक था कि धनुष मानव शरीर से अशुद्धियों को कैसे बाहर निकालने में सक्षम था। क्या यह वैसा ही है जैसे कि मज्जा शुद्धिकरण और शिराओं की सफाई मार्शल वर्ल्ड के विशेषज्ञ करते हैं? ठीक है, मैं किसी को इसे तुरंत व्यवस्थित करने के लिए कहूंगा। क्या आपको एक या दो कमरे चाहिए? धनुष ने अपना सिर अगले कमरे के दरवाजे की ओर घुमाया और हु शौकुन को हल्के से जवाब दिया, तुम क्या सोचते हो? हु शौकुन ने एक अजीब भाव के साथ अपने चेहरे को छूने के लिए अपना हाथ उठाया। हालांकि वह ओयुयांग लुलु को धनुष के साथ यहाँ रात बिताना नहीं चाहते थे, वास्तविकता क्रूर थी। वे एक पुरुष और एक महिला थे और एक युगल भी थे। उनके लिए एक साथ रात बिताना पूरी तरह से उचित था।
सचमुच अफसोस। वह चुपके से सिर हिलाए बिना नहीं रह सका। विशाल और चमकीले डीलक्स कमरे में धनुष ने इत्मीनान से स्नान किया और इंटरस्पेशियल रिंग से नए कपड़ों के सेट में बदल गया। इसके बाद उन्होंने ओयांग लुलु को देखा, जो सोफे पर आराम से बैठे थे। उसके चेहरे पर मुस्कान आ गई जब उसने पूछा, क्या तुम नहाना नहीं चाहते? ओयांग लुलु ने ठहाका लगाया और नाखुशी से कहा, हम सहमत थे कि आप मेरे साथ खरीदारी करने जाएँगे, कुछ व्यंजनों का स्वाद चखने और आज फ़िल्में देखने के लिए। लेकिन दिन के अंत में केवल आपके रोगी के उपचार के कारण सब कुछ विलंबित हो जाता है। इस कोमल बच्ची के दिल में दर्द हो रहा है और नहाने की भी ताकत नहीं बची है। धनुष हंसे बिना नहीं रह सका और बोला, हालाँकि तुम एक बच्चे की तरह कैसे हो सकते हो? खैर, ऐसा नहीं था कि मैं भी यही चाहता था। ठीक है ठीक है। मैं तुम्हें कल पूरे दिन साथ रखूँगा। ओयुयांग लुलु के चेहरे की शिकायत तुरंत गायब हो गई। वह इसके बजाय सोफे से उछली और मुस्कुराते हुए बोली, यह एक सौदा है। इसे वापस नहीं ले रहा, समझ गया। सौदा धनुष ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। जैसे ही ओयांग लुलु ने बाथरूम में प्रवेश किया और अंदर से पानी की आवाज़ सुनाई दी, धनुष ने अपना सेल फ़ोन निकाला और मुँह वानिंग का नंबर डायल किया। उसकी कॉल कनेक्ट होने के बाद उसने कहा, वेनिंग, मैं अभी ब्लू स्टारफिश मिशन में हूँ क्योंकि मुझे अचानक पता चला कि ली क्या उसकी माँ को यहाँ ले आई है। इसलिए मैं मरीज़ की स्थिति की जाँच करने आया हूँ। क्या आप उसका इलाज कर सकते हैं? हालाँकि धनुष के अचानक चले जाने से मुँह वानिंग कुछ असमंजस में थी और असंतुष्ट थी, फिर भी उसने दयालुता से चिंतित होकर पूछा। इसका अभी भी इलाज किया जा सकता है, लेकिन इसमें काफ़ी मेहनत लगेगी, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा, वैसे भी बहुत देर हो चुकी है, इसलिए मैं आज रात वापस नहीं जाऊँगा। फिर अच्छी तरह से आराम करो और अच्छी नींद लो, मु वानिंग ने उत्तर दिया। इसके अलावा, मेरे पास अगले कुछ दिनों तक आपके साथ रहने का समय नहीं हो सकता है। कंपनी ने मुझे दोपहर में एक नोटिस भेजा कि एक महत्वपूर्ण व्यवसाय है, जिसमें मेरी उपस्थिति आवश्यक है। तो ठीक है। जब आपका काम हो जाए तो बस मुझे कॉल करें, धनुष ने कहा। फ़ोन रखने के बाद धनुष केवल म्यू वानिंग से माफ़ी मांग सकता था और मन ही मन उसके लिए खेद महसूस कर रहा था। लेकिन फिर पागल लड़की ओयांग लुलु से निपटना हमेशा मुश्किल था। वह यह पता लगाने में सक्षम नहीं होगा कि अगर वह उसके साथ पर्याप्त रूप से साथ नहीं होता तो वह उसे खोजने के लिए कहा और कब दौड़ पड़ती। लेकिन दिन भर ओयांग लुलु के साथ समय बिताने के बाद उन्होंने पाया कि वह अपनी खेती में मेहनती थी क्योंकि उनकी खेती में लगातार सुधार हो रहा था। अब भी वह फाउंडेशन स्थापना के मध्य चरण में पहुँच गई थी। औषधीय गोलियाँ लेना अच्छा है, लेकिन फिर भी नींद बहुत महत्वपूर्ण है। धनुष मदद नहीं कर सका, लेकिन चुपके से आह भरी। हालाँकि वह पूरी तरह से जानता था कि उसकी महिलाओं और अधीनस्थों ने उनके तेज़ी से विकास के लिए बहुत सारी गोलियाँ ली हैं, लेकिन उन्हें जितनी जल्दी हो सके बढ़ने देने का कोई तरीका नहीं था। जहाँ तक नींद की समस्याओं की बात है, जब तक वे आत्मा के गठन के चरण तक पहुँचे, वह उन्हें अमर दुनिया में ले जाएगा जहाँ वह वहाँ किसी रहस्यमय जगह से अमर आत्मा के तरल पदार्थ को प्राप्त करने का रास्ता खोज सकता था। यदि वे इसे ले लेते तो उनकी जर्जर नींद के लिए समस्या का मूल कारण पूरी तरह से ऊपर उठ जाता। घड़ी ने रात के दस बजाए। क्रिस्टल लैंप की कोमल रोशनी ने दूसरे कमरे को ऐसे रोशन किया जैसे वह दिन का समय हो।
ली कै के शरीर से एक हल्की सी गंध निकल रही थी क्योंकि वह आईने के सामने खड़ी थी और लगातार अपनी त्वचा को देख रही थी। नहाने के बाद और खुद को आईने में देखने के बाद उसे बस एहसास हुआ कि उसकी त्वचा पहले से थोड़ी अलग हो गई है। ऐसा कहा जा सकता है कि अगर आपकी त्वचा खुरदरी और नाजुक हुआ करती थी तो अब यह बहुत चिकनी और कोमल थी। क्या तुम आईना नहीं देख सकते, काय? जरा बताओ, धनुष ने तुम्हारे साथ क्या किया? लगता है आप एक ही दिन में बदल गए हैं। न केवल आपकी त्वचा ज्यादा चिकनी दिखती है, बल्कि आपकी ऊंचाई भी पहले की तुलना में लगभग दो या तीन सेंटीमीटर अधिक है। वो शाओकुन लीके के पीछे सोफे पर बैठ गया और बोला कि उसने महसूस किए गए झटके को बाहर किया। लीके घूमी और उसने पलकें झपकाते हुए पूछा, भाई शोकुन, तुमने अभी क्या कहा? मैं पहले की तुलना में दो या तीन सेंटीमीटर अधिक हूँ? हाँ, मुझे इसका एहसास तब हुआ जब हम एक साथ कमरे में दाखिल हुए। वो शौकुन ने सिर हिलाया और कहा, मुझे निश्चित रूप से याद है कि तुम्हारी ऊंचाई केवल मेरे कंधे तक थी, लेकिन अब तुम लगभग मेरी ठुड्डी तक पहुंच रहे हो। यह केवल एक दिन की बात है, फिर भी आप कम से कम दो या तीन सेंटीमीटर लंबे हैं, शायद इससे भी अधिक। ली कै नीचे गिर गई और उसकी आंखों में चमक और भी तीव्र हो गई, बुदबुदाते हुए बोली, कमाल है। यह वाकई बहुत ही आश्चर्यजनक है। दिव्य डॉक्टर टैन वास्तव में एक देवता या कुछ और जैसा है। मुझे नहीं लगता कि इस दुनिया में उनसे ज्यादा कमाल कोई और हो सकता है। ली कै को अपने सामने धनुष की प्रशंसा करते देख हु शौकुन के लिए चाहे कितना भी दुख हुआ हो, लेकिन उन्हें यह स्वीकार करना होगा कि धनुष में वास्तव में क्षमता थी। ऐसा तरीका अपने लिए एक चमत्कार भी था। बस मुझे जल्दी से बताओ, धनुष ने तुम्हारे साथ क्या किया, कया? ली कै वापस अपने होश में आई। वह झिझकी लेकिन फिर बोली, मैं आपको इस बारे में ज्यादा कुछ नहीं बता सकती, भाई शौकुन। ऐसा इसलिए है क्योंकि मैंने पहले ही उससे वादा किया था कि वह किसी को कुछ भी नहीं बताएगा। हालांकि कृपया दिव्य डॉक्टर टैन पर विश्वास करें। वह बहुत महान और आश्चर्यजनक रूप से सक्षम है और शायद उसकी तुलना कुछ खगोलीय प्राणियों से की जा सकती है। कृपया उत्तेजित न हो। मैं आपको बता सकता हूं कि उन्होंने मुझे बहुत सी चीजें सिखाई हैं, यहां तक कि जो चीजें उन्होंने अभी मुझे सिखाई हैं, वे मेरे लिए उन्हें अपने गुरु के रूप में संबोधित करने के लिए पर्याप्त हैं। वो शौकुन खामोश हो गया। वह ली कै के चरित्र से अच्छी तरह वाकिफ थे। अगर उसने कुछ वादा किया होता तो वह हिलती नहीं थी। उसने सब कुछ गुप्त रखने के लिए धनुष की बात मान ली, जिसकी बहुत संभावना थी कि अगर वह पूछता रहेगा तो भी उसे कभी जवाब नहीं मिलेगा। हालांकि उनके दिमाग में अभी भी एक और मुद्दा आया था, इसलिए उन्होंने कहा, कयर, धनुष ने आपको जो कुछ भी सिखाया है उसके बारे में मैं आपसे कुछ नहीं पूछूंगा, लेकिन आपको मुझे एक और जवाब देना होगा। क्या है वह? ली कैसे पूछा। दिव्य डॉक्टर टैन ने पहले कहा था कि वे तुम्हारे जीवनकाल को बढ़ा सकते हैं। क्या वह सच है? हु शौकुन से पूछा। सिर हिलाने से पहले लड़की एक पल के लिए झिझकी। यह सच होना चाहिए, मुझे लगता है।
आपने यह भी देखा है कि मैं अब कितना अलग हूँ, है ना? दिव्य डॉक्टर टैंग ने मुझे एक बहुत ही रहस्यमयी गोली दी। यह न केवल मेरी काया को बदल सकता है, बल्कि मुझे यह भी महसूस हुआ कि मैं वास्तव में अपने असली किशोरावस्था में वापस आ गया हूँ जब मैं जोश और उत्साह से भरा हुआ था। यह सुनकर हु शौकुन का रंग बदल गया और उसने जल्दी से फिर से पूछा, क्या उसने कहा कि जब वह आंटी जुआंग का इलाज करने जा रहा है? ली यूके ने कहा, उन्होंने मुझे कुछ गोलियाँ दी, जिन्हें लाइफ एसेंस पिल्स या ऐसा ही कुछ कहा जाता है। उन्होंने कहा कि जब मैं इन गोलियों को लेना समाप्त कर लूँगा तो वह माँ का इलाज करेंगे। ऐसा लग रहा था कि हु शौकुन कुछ सोच रहा था और उसने खुद धनुष को देखने का फैसला किया, इसलिए उसने हाथ हिलाया और कहा, ठीक है, फिर तुम्हें अच्छे से आराम करना चाहिए, कयर। मैं डॉक्टर धनुष से बात करने जा रहा हूँ। आह, रुको। मैं जा रहा हूँ, ली के जल्दी से बुदबुदाई। किस लिए हु शौकुन से बेबसी से पूछा। मैंने अब तक कुछ नहीं खाया, ठीक है, ली कहने कहा। भले ही मुझे जरा सी भी भूख नहीं लगती, फिर भी मुझे अपना पेट किसी चीज से भरना है। आ, यह सही है, क्या आपने संयोग से दिव्य डॉक्टर टैंग को भोजन देने के लिए किसी की व्यवस्था की थी? उसने आज भी कुछ नहीं खाया है। यह सुनते ही हु शौकुन ने तुरंत अपना माथा ठोंक लिया। काश यह मेरी गलती है। मैं बहुत लापरवाह था। मैं अभी इसकी व्यवस्था करने जा रहा हूँ। थोड़ी ही देर में धनुष के कमरे में दस से अधिक सुगंधित व्यंजन भेजे गए। ली के परिचारकों के साथ आई और मुस्कुराते हुए कहा, दिव्य डॉक्टर तांग, बहन ओयुयांग, आज आप दोनों के लिए यह कठिन रहा है, इसलिए मैंने भाई शोकुन को भोजन तैयार करने के लिए कहा। क्या हम साथ में भोजन करें? मेरे लिए उत्तम है। ओयांग लुलु खुद ली कैसे बहुत प्यार करती थी, इसलिए उसने अपने बालों को पोंछने के लिए सफेद तौलिया फेंक दिया, लड़की के पास चली गई और जवाब में उसका हाथ खींच लिया। उस शौकुन के बारे में क्या? धनुष ने पूछा। वह पहले साथ आना चाहता था और उसने कहा कि वह आपके साथ कुछ बात करना चाहता है, ली कहने कहा। लेकिन फिर मैंने सुना कि उसके सरनेम हाओ का एक दोस्त है जो दिन भर उसकी प्रतीक्षा कर रहा है, इसलिए वह पहले अपने दोस्त के पास गया। इसके अलावा एम में मैं आपसे एक बात पूछता हूँ, दिव्य डॉक्टर टैंग। ठीक है, आगे बढ़ो, धनुष ने सिर हिलाया। जैसे ही ली कहने उसकी ओर देखा, उसकी आंखों में उम्मीद ने उसे धोखा दे दिया। डॉक्टर टैंग, क्या क्या मैं आपको भविष्य में एक शिक्षक कह सकता हूँ? मुझे अध्यापक धनुष का भाव अजीब हो गया। आपने मुझे इतना ज्ञान सिखाया है, दिव्य डॉक्टर टैंग। इतना ही नहीं, बल्कि तुमने मुझे पुनर्जन्म की कृपा भी दी है, ली कहने जल्दबाजी में समझाया। इसलिए मुझे लगता है कि मुझे आपके प्रति सम्मान व्यक्त करने के लिए आपको शिक्षक कहना चाहिए। धनुष ने कई वेटरों को तेजी से मेज पर बर्तन रखते हुए देखते हुए सिगरेट जलाई। उन्होंने रेड वाइन की कुछ बोतलें भी डाली और फिर जल्दी से निकल गए। उन्होंने इस समय धीरे धीरे धुआं बाहर निकाला और अपना सिर हिलाया। तुम्हारी मां अभी जीवित है, इसलिए मैं तुम्हें एक शिष्य के रूप में स्वीकार नहीं कर सकता। उससे बंधा हुआ बुरा कर्म बहुत भारी है और एक बार जब हम गुरु और शिष्य के रूप में बंध जाते हैं तो मुझे डर है कि बुरा कर्म तुरंत आप पर हावी हो जाएगा। भले ही मैं अपनी अलौकिक शक्ति के साथ उस बुरे कर्म बंधन के प्रसार को अस्थायी रूप से काट दूं, इसकी पूरी संभावना है कि मेरी साधना प्रभावित होगी। बुरा कर्म ली के हैरान थी और उसने पूछा, वास्तव में बुरा कर्म क्या है?
मैं आपको सलाह देता हूँ कि आप इसके बारे में और न पूछें, धनुष ने जबरदस्ती मुस्कराते हुए समझाया, अन्यथा यह आपके मन और हृदय की स्थिति पर बहुत प्रभाव डालेगा। इस प्रकार का प्रभाव आपके लिए भविष्य में अपनी साधना में अधिक उपलब्धि प्राप्त करना कठिन बना देगा। लेकिन मैं वास्तव में इसे जानना चाहता हूँ क्योंकि यह मेरी माँ के मुद्दे के बारे में है, ली कै ने दृढ़तापूर्वक कहा। आपसे साधना करना सीखना मेरे लिए पहले से ही एक भाग्यशाली बात है, दिव्य डॉक्टर टैंग, इसलिए मुझे इस बात का डर नहीं है कि यह भविष्य में मुझ पर कितना प्रभाव डालेगा। एक आह के साथ धनुष ने कहा, तो मैं आपको बता दूंगा यदि आप जोर देते हैं। तुम्हारी माँ के पिछले अवतार ने मेरी कल्पना से परे पाप किया है। यहां तक कि जब मैंने उसका इलाज किया तो मुझे भी स्वर्ग की पहचान को ढाल देने के लिए फेंग शुई की व्यवस्था करनी चाहिए, अन्यथा इससे मुझे बहुत नुकसान होता। आंखें सिकुड़ गईं। ली कै ने जल्दी से अपना सिर हिलाया और कहा, आप गलत समझ रहे हैं दिव्य डॉक्टर टैंग। माँ हमेशा एक दयालु व्यक्ति थीं जो छोटे क्रिटर्स को घायल करने से भी डरती थीं। वह संभवतः भारी पाप कैसे कर सकती है? धनुष ने उत्तर दिया, मैं उसके बारे में बात कर रहा हूं जो उसने अपने पिछले जीवन में किया था। मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप दोनों बहुत भाग्यशाली हैं कि मुझे मिल गए, अन्यथा बुरे बुरे कर्म उसके अगले पुनर्जन्म में उसका पीछा करते रहेंगे और उसके हर भविष्य के जीवन को प्रभावित करेंगे। ली कै ने धनुष को एकटक देखा और पूछा, उसने अपने पिछले जीवन में वास्तव में क्या किया था? हत्या, धनुष ने गहरी आवाज में कहा। उसने जितने जीवित प्राणियों को मारा वह इस ग्रह पर लोगों की संख्या से अधिक है। फिर से आओ, ली कै ने कहा, उसकी आंखों से अविश्वास छलक रहा था। हालांकि वह निश्चित नहीं थी कि पृथ्वी पर कितने लोग रहते थे, यह संख्या निश्चित रूप से लगभग सात प्लस अरब लोगों की थी। लेकिन यह कहना कि उसकी मां ने अपने पिछले जन्म में जितने लोगों को मारा था वह सात प्लस बिलियन से अधिक था, ये वो कैसे हो सकता है? शुरू करने के लिए दुनिया में इतने सारे लोग कहाँ थे जिन्हें वह मारने के लिए तैयार थी? ली कै ने धनुष को माना कि इससे पहले वह किसी प्रकार के देवता थे, यहां तक कि उनकी पूजा भी करते थे। लेकिन वह वास्तव में धनुष की कही हुई बात को स्वीकार नहीं कर सकी, यहां तक कि उसका विश्वास भी डगमगा गया। उसके लिए उसकी मां दुनिया की सबसे दयालु महिला थी और वह कभी किसी को नहीं मारती थी। सात अरब से अधिक लोगों को तो छोड़ ही दीजिए। आपने निश्चित रूप से एक गलती की है, दिव्य डॉक्टर टैंग। मेरे हाथ बंधे हुए हैं, मैं बहुत सारे राज नहीं खोल सकता। धनुष ने अपना सिर हिलाया और कहा, लेकिन मैं आपको कुछ साधारण बातें बता सकता हूं। आपकी मां अपने पिछले जन्म में एक कृषक थी जो अंततः एक भयानक शक्तिशाली महिला शैतान बन गई। लेकिन उनका पिछला अवतार इस दुनिया का नहीं था, लेकिन उनकी यादों से मैं उन दृश्यों को देख सकता हूं जहां नदी की तरह खून बहता है और लाशों के समुद्र में एक पहाड़ी की तरह जमा हो जाता है। एक कृषक और एक मादा शैतान भी। ली कै की आंखों से आंसू बहने लगे। उसने दृढ़ता से अपना सिर हिलाया और कहा, यह असंभव है। बिल्कुल मां, वह हम में से प्रत्येक का अपना भाग्य है। आपने अभी साधना शुरू की है और भले ही आप अपने शरीर में ट्रू एसेंस ऊर्जा के हल्के उतार चढ़ाव को ही महसूस कर सकते हैं, फिर भी आपने साधना की यात्रा शुरू कर दी है। ऐसी चीजें हैं जिन्हें आप अभी जानने के योग्य हैं, जैसे कि कर्म चक्र में छह महान प्रभागों के पुनर्जन्म के छह मार्ग। वे नीदरलैंड और नर्क के राजा के साथ मौजूद हैं।
ली कै दुनिया अभी भी रहस्यों और जादू से भरी है। बस आपने अनुभव नहीं किया है और न ही उनकी कल्पना करने में सक्षम हैं, इसका मतलब यह नहीं है कि वे मौजूद नहीं हैं। मुझे चाहिए कुछ समय अकेले। ऐसा लग रहा था कि ली कै ने अपनी आत्मा खो दी है और कमरे से बाहर निकल गई है। उसने महकते पकवानों की ओर देखा तक नहीं। ओयांग लुलु ने उसे करुणा भरी आंखों से गायब होते हुए देखा, फिर धनुष पर अपनी आंखें घुमाई और झट से कहा, उससे ऐसी बातें करना उसके लिए बहुत अधिक और बहुत क्रूर था, तुम्हें पता है। हो सकता है कि मैं उससे पहली बार मिल रहा हूं, लेकिन मैं कह सकता हूं कि वह एक शुद्ध और सरल लड़की है। धनुष ने शांति से उत्तर दिया, मैंने उसे केवल उसके जीवनकाल को बढ़ाने के लिए एक उथली साधना कला सिखाई। अगर वह कड़ी मेहनत करती है और एक अच्छे अवसर का सामना करती है तो उसके लिए भविष्य में महान उद्गम चरण तक पहुंचना अभी भी संभव है। हालांकि उसकी मनस्थिति थोड़ी भयावह है। वह एक बड़े पेड़ द्वारा आश्रय वाली छोटी घास की तरह है और तूफान का सामना करना उसके लिए मुश्किल होगा। लेकिन जब तक उसका मन रूपांतरित होता है, वह भविष्य में और आगे जा सकेगी। इसलिए मुझे लगता है कि मैं उसे बाद में ठोकर खाने देने के बजाय अब उसके साथ कठोर और क्रूर व्यवहार करूंगा। हालांकि यह अफसोस की बात है। दया किस पर? ओयांग लुलु से पूछा, हालांकि वह धनुष के दृष्टिकोण को समझ सकती थी। यह अफसोस की बात है कि उसकी मां द्वारा जमा किए गए बुरे कर्म और बुरे कर्म बहुत भारी हैं, धनुष ने आह भरी। यहां तक कि अगर मैं अस्थायी रूप से उसकी मां को ठीक कर सकता हूं तो मुझे डर है कि उसके पास केवल दस साल बचे हैं। ऐसा इसलिए भी है क्योंकि मैं लीके के जीवनकाल का उपयोग उसके जीवन को बढ़ाने के लिए करता हूं। यही कारण है कि लीके अधिक से अधिक साठ वर्ष की आयु तक ही जीवित रह सकती है। साठ साल ओयांग लुलु हिल गया था और ठंडी सांस लेने से खुद को रोक नहीं सका। यह सही है, धनुष ने सिर हिलाया और समझाया, अगर लीके मुझसे नहीं मिलती तो उनकी उम्र अस्सी साल से अधिक होनी चाहिए थी। वह पहले से ही अब बीस से थोड़ी अधिक है, फिर भी वह जल्द ही मरने वाली है। इसलिए मैंने उसे जीवनसार गोली दी और साधना पथ पर कदम रखने में उसकी मदद भी की। अगर, और मेरा मतलब है कि अगर वह कड़ी मेहनत कर सकती है और भविष्य में एक बेहतर अवसर पाती है तो वह अपने खेती के स्तर की प्रगति के साथ दस या बीस साल और जी सकती है। ओयांग लुलु अचानक कुर्सी से उठी, अपना सिर हिलाते हुए बोली, क्या यह तरीका लीके धनुष के लिए बहुत क्रूर नहीं है? तुमने उसे पहले क्यों नहीं बताया? धनुष ने कहा, क्योंकि अगर मैं उसे बता देता तो भी उसे अपनी मां को बचाने के लिए चुनने में कोई हिचकिचाहट नहीं होती। लेकिन परिणामों से अनजान होने के कारण उसके दिल में कोई बोझ नहीं होगा और इस तरह वह अच्छी तरह से जी सकेगी। अन्यथा वह नियति के दबाव को झेलने में असमर्थ हो सकती थी। ओयांग लुलु चुप हो गई क्योंकि वह तर्क समझ सकती थी। जो कोई भी जानता है कि वे कितने समय तक जीवित रह सकते हैं, आमतौर पर उनके दिमाग पर भारी बोझ पड़ता है। एक युवा लड़की की तो बात ही क्या, जिसके पास जीने के लिए केवल दस या बीस साल बचे थे, ऐसा रहस्योद्घाटन उसका दम घोंट देगा और उसे बहुत मुश्किल से अभिभूत कर देगा। वह वास्तव में दयनीय है, ओयांग लुलु ने बेहोश होकर आह भरी। धनुष ने कहा, यह उसका भाग्य हो सकता है, हालांकि यह शायद उसका मौका भी है।
फिर भी यह उसकी मां पर निर्भर है कि उसका भविष्य कैसा होगा। आपका क्या मतलब है? उलझन में ओयांग लुलु से पूछा। धनुष ने कहा, अगर उसकी मां जल्दी मर जाती है तो मैं उसे एक शिष्य के रूप में ले सकता हूं और उसके खोए हुए जीवन की भरपाई कर सकता हूं, भले ही मुझे इसकी अधिक कीमत चुकानी पड़े। समय बीतने के साथ मैं उसे और भी मजबूत बना सकता हूं और उसके लिए अमरता की ओर बढ़ना अभी भी संभव है। ओयांग लुलु अवाक थे। यह एक ऐसा विषय था जिसमें वह कभी अच्छी नहीं थी, इसलिए वह इस मुद्दे पर कुछ नहीं कह सकती थी। दस मिनट बाद हु शौकुन ने कमरे में प्रवेश किया और धनुष और ओयांग लुलु को देखा जो भोजन कर रहे थे और उत्सुकता से पूछा, ए, क्या कयर नहीं आ रहा था? वह अब कहाँ है? वह वापस आराम करने चली गई, धनुष ने उत्तर दिया। जवाब में सिर हिलाते हुए वू शौकुन फिर धनुष के सामने आया और एक बैंक कार्ड सौंप दिया। वैसे भी हाओ जिजी आपसे माफी मांगने के लिए आपसे व्यक्तिगत रूप से मिलना चाहता था, लेकिन मैंने उससे कहा कि तुम थके हुए हो और आराम करने चले गए, इसलिए उसने मुझे यह तुम्हें देने के लिए सौंपा। एक बैंक कार्ड। धनुष का भाव अजीब हो गया। ऐसा लगा कि हर बार जब लोग उसे नाराज करते हैं तो पैसे से मुआवजा देना उनके लिए अंतिम समाधान बन जाता है। मैं पैसे पर कम नहीं हूं, धनुष ने शांति से कहा। वो शौकुन हिचकिचाए और मुस्कराने पर मजबूर हो गए। धनुष, हाओ जिजी और वू डालोन मेरे सभी अच्छे दोस्त हैं। क्या आप कम से कम मेरे चेहरे को देख सकते हैं और उन्हें कुछ आराम दे सकते हैं? मैं उन लड़कों को जानता हूं, वे उतने बुरे नहीं हैं, हालांकि मैं मानता हूं कि उन्हें उनके परिवारों ने बहुत बिगाड़ा है। अगर कुछ भी हो तो आप निश्चिंत हो सकते हैं कि मैं निश्चित रूप से उन्हें कड़ी फटकार लगाऊंगा ताकि भविष्य में वे कम महत्वपूर्ण व्यवहार करें। फिर धनुष ने बैंक कार्ड लिया और पूछताछ की, यह कितने का है? चालीस मिलियन युआन। उन्होंने प्रत्येक को दस मिलियन दिए, वो शौकुन ने चुपके से आराम करते हुए कहा। धनुष ने सिर हिलाया। यह अब तक का सबसे कम मुआवजा है, लेकिन इस मामले को यहीं और अभी छोड़ दें। साथ ही उनसे कहो कि वे अपने परिवारों के लिए कम कष्ट दें, ऐसा न हो कि वे विपत्ति को अपने ऊपर आने के लिए आमंत्रित करें। न केवल वे हताशा में पड़ेंगे, बल्कि उनके सदन भी उनका अनुसरण करेंगे। मैं निश्चित रूप से उन्हें यह बता दूंगा। फिर भी हु शौकुन का चेहरा गंभीर लग रहा था। वह बता सकता था कि धनुष के शब्द केवल वू डालोंग और हाओ जिजी के समूह के लिए ही नहीं बल्कि स्वयं के लिए भी थे। उसने धनुष की पहचान को याद किया और हल्का सिरदर्द महसूस किया। वह अभी भी इस आदमी से टकराने की हिम्मत करता अगर वह सिर्फ एक साधारण आम आदमी होता। लेकिन धनुष एक अति प्रमुख परिवार का वंशज था, जिसने अपनी प्रतिभा और उत्कृष्ट गुणों को साबित कर दिया था, एक शक्तिशाली व्यक्ति जिसे कभी नाराज नहीं होना चाहिए। वैसे भी क्या आपको किसी अन्य मुद्दे पर बात करने में दिक्कत है? दिव्य डॉक्टर टैंग हु शौकुन ने अपनी जेब से एक और बैंक कार्ड निकाला और धनुष के सामने रख दिया, जब धनुष ने पिछला वाला ले लिया।
क्या आपके लिए मुझे पैसे देना जरूरी है क्योंकि आप सिर्फ किसी चीज के बारे में बात करना चाहते हैं? धनुष ने अजीब भाव से पूछा। अगर यह उनचास परसेंट शेयरों के बारे में है तो इसके बारे में भूल जाओ। यह उसके बारे में नहीं है, हु शौकुन ने अपना सिर हिला दिया। अगर यह आज के मुद्दे के कारण नहीं होता तो मुझे खुशी खुशी आपको इसकी पेशकश करनी पड़ती। लेकिन मैं आपसे जो चर्चा करना चाहता हूं वह कुछ और है। ठीक है, मेरा कान है, धनुष ने सीट की ओर इशारा किया। के सामने बैठने के बाद हु शौकुन ने जबरदस्ती मुस्कुराते हुए कहा, क्या तुमने मुझे नहीं बताया कि मेरे पास जीने के लिए ज्यादा समय नहीं है? कृपया मुझे फिर से देखें, और क्या आप मेरी उम्र बढ़ाने में मेरी मदद कर सकते हैं? एह, क्या तुमने नहीं कहा कि तुम मुझ पर भरोसा नहीं करते? धनुष ने अजीब तरह से पूछा। मैं यह कहना चाहूंगा कि मैं उस पर विश्वास करूंगा जिसमें वह विश्वास करती है और जिस पर वह विश्वास नहीं करती उस पर कभी विश्वास नहीं करती, हु शौकुन ने सूखी मुस्कान के साथ उत्तर दिया। अगर कुछ भी हो तो आप देश में प्रसिद्ध युवा दिव्य चिकित्सक भी हैं, शुरुआत करने के लिए। यदि आपने जो कहा वह सच है तो मैं ठीक है, धनुष ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। हालांकि आपके पास उस कार्ड में कितना है? एक सौ मिलियन, हु शौकुन ने जल्दबाजी में कहा। धनुष ने थम्स अप दिया और तारीफ की। आप वास्तव में बोल्ड हैं। आपको मेरे बारे में संदेह और संदेह है, फिर भी आप मुझसे एक सौ मिलियन युआन की मदद करने के लिए कहने का साहस करते हैं। ठीक है, मैं तुम्हें पैसे के लिए एक और गोली दूंगा। आप इसे लेने के बाद कम से कम दस और वर्षों तक सुरक्षित और स्वस्थ रह सकते हैं। औषधीय गोली। हु शौकुन ने धनुष को एक हैरान कर देने वाली नजर से शूट किया। धनुष ने उन्हें लाइफ एसेंस की एक गोली फेंकी और बोले, तुम्हें अपने लिए कुछ बड़े फायदे मिले, मैं तुम्हें बताता हूं। हालांकि मैंने पहले ही एक अच्छा इंसान बनना चुन लिया है, इसलिए मैं अंत तक काम करने जा रहा हूं। जब तक आप इस गोली को लेते हैं और अगले दिनों में अच्छे कर्म करते हैं, तब तक आप दस साल से ज्यादा जी सकते हैं। साथ ही आप जितने अच्छे कर्म करेंगे, आपकी उम्र उतनी ही लंबी होगी। जब आपने एक निश्चित सीमा तक अच्छे कर्म किए और संचित किए हैं तो आपको लंबे जीवन की गारंटी दी जा सकती है और बुढ़ापे के बिस्तर पर आपकी प्राकृतिक मृत्यु को पूरा किया जा सकता है। हु शाओकुन ने सावधानीपूर्वक लाइफ एसेंस पिल को पसंद किया। वैक्स पेपर का कवर फट जाने के बाद उन्हें अचानक लगा कि कोई अदृश्य शक्ति उनके हाथ के पिछले हिस्से से टकराई है और गोली तुरंत उनके मुंह में जा लगी। लेकिन जब उसने जल्दी से इसे थूकना चाहा तो गोली उसके मुंह में गर्म धारा में बदल गई और पेट में चली गई। यह हु शौकुन बेमतलब डरा हुआ था, लेकिन वह महसूस कर सकता था कि बढ़ती गर्मी के प्रवाह ने उसे कोई नुकसान नहीं पहुंचाया और इसके बजाय बिखर गया और उसके अंगों और पांच हड्डियों में बह गया। एक ही पल में उसका शरीर बहुत सहज महसूस कर रहा था और वह बता सकता था कि उसकी हालत पहले से कहीं ज्यादा बेहतर थी। क्या यह किसी चमत्कारी अमृत के समान है? हु शौकुन अंदर से खुशी से पागल था। कुछ मिनट बाद उन्होंने महसूस किया कि उनके शरीर की स्थिति काफी बेहतर और स्वस्थ है।
आराम की अनुभूति ने उन्हें सोने की इच्छा भी महसूस कराई, इसलिए उन्होंने धनुष को विदा किया और बाहर चले गए। जैसे ही वह कमरे से निकलने वाला था, उसे लगा कि उसे कुछ याद आ रहा है और वह धनुष के पास लौटा। उसने अपनी जेब से एक गोल्डन कार्ड निकाला और यह कहते हुए उसे सौंप दिया, मी टैंग, एक छोटी सी नीलामी कल आयोजित की जाएगी। क्या आप भाग लेने में रुचि रखते हैं? नीलामी? धनुष ने उत्सुकता से पूछा। हालाँकि किस तरह की वस्तुओं की नीलामी की जाती है? हु शौकुन ने कहा, नीलाम की गई वस्तुएँ कुछ ही हैं, लेकिन उनके मूल्य की गारंटी है। वास्तव में मैंने हमेशा यहाँ हर साल दो या तीन छोटी नीलामी आयोजित की है और केवल दस मिलियन युआन से अधिक मूल्य की वस्तुओं की ही नीलामी की जा सकती है। धनुष ने सोचा कि कल उसके पास करने के लिए कुछ नहीं है, इसलिए उसने समय पूछा कि नीलामी कब होगी। जवाब सुनकर वह तुरंत राजी हो गया। लेकिन ओयुयांग लुलु इसे सहन नहीं कर सका और उसने आँखें घुमाते हुए गोली मार दी। हालाँकि उसके आकर्षक और आकर्षक रूप ने हु शौकुन के मन को हर जगह भटकने पर मजबूर कर दिया। हु शौकुन के चले जाने के बाद ओयांग लुलु तुरंत बुदबुदाया। आपने स्पष्ट रूप से मुझसे एक तारीख, खरीदारी और कल फ़िल्में देखने का वादा किया था, नहीं। ठीक है, खरीदारी, भोजन और फ़िल्में देखने से हमें उस नीलामी में भाग लेने से नहीं रोका जा सकता है, धनुष ने हँसते हुए कहा, आखिरकार उच्चस्तरीय नीलामियों में आमतौर पर कुछ बढ़िया चीज़ें होती हैं। इसके अलावा अगर आपको कुछ पसंद आता है तो मैं इसे आपके लिए खरीदूँगा। वादा करना। अगले दिन का दिन। धनुष ओयांग लुलु के साथ घूमने, व्यंजनों का स्वाद चखने, खरीदारी करने और फ़िल्में देखने गए। ऐसा कुछ भी नहीं था जो उन्हें किसी भी तरह से अलग करता हो, फिर भी वह अब एक सेलिब्रिटी जैसी शख्सियत थे और बहुत से लोग उन्हें याद करते थे। इसलिए उन्होंने अपना रूप बदलने के लिए विशेष साधनों का उपयोग करने के लिए कुछ समय निकाला। पूरे दिन के लिए ओयंग लुलु, जो कई लोगों की आँखों में एक महिला शैतान की तरह थी, धनुष के बगल में एक खुशहाल छोटी लड़की में बदल गई, जो अपने दिल की सामग्री का आनंद ले रही थी। जैसे ही शाम हुई, धनुष उसे वापस ब्लू स्टार फ़िश हवेली में ले गया, जो आने वाली रात का स्वागत करने के लिए पहले से ही लालटेन से सजाया गया था। जिस रिसोर्ट में कुछ मेहमान हुआ करते थे, उसमें अब इस समय आगंतुकों का लगातार आना जाना लगा रहता था। वे सभी सफल लोग हैं जो उनके रूप को देखते हैं। धनुष की नज़र अपने आसपास आए मेहमानों पर पड़ी और मुस्कुराते हुए बड़बड़ाया, हे, क्या सफल आंकड़े! वे सिर्फ़ दिखावा और दिखावा कर रहे हैं। ओयांग लुलु ने मुड़े हुए होठों के साथ फटकार लगाई। यहाँ असली सफल व्यक्ति आप ही हैं, क्योंकि अरबों की दौलत होने के बाद भी आप इतनी आसानी से दिखावा नहीं करेंगे। अद्भुत क्षमता होते हुए भी आप दिखावा नहीं करते। ऐसा भी नहीं है कि वे अपने थोड़े से पैसों से अपने सरनेम के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं। यह बहुत दूर की टिप्पणी है और काफी चरम है, लुलु, धनुष ने हँसते हुए कहा, मुझे पता है कि तुम मेरी प्रशंसा करना चाहते हो, लेकिन तुम्हें दूसरों पर इस तरह हमला करने की जरूरत नहीं है, नहीं। इसके अलावा आम लोगों के लिए सफलता का पैमाना पैसा और रुतबा होना है। यह नियम है। चलो पूरी दुनिया नहीं कहते हैं, अकेले चीन में एक अरब से अधिक लोग हैं, लेकिन उनमें से कितने वास्तव में समृद्ध और शक्तिशाली हैं?
वे कुछ बड़े नेता बन सकते हैं, जो अपने आप में उनकी क्षमताओं को दर्शाता है। जहाँ तक कमियों की बात है, हर किसी में होती है, नहीं। हम साधु या संत नहीं हैं, इसलिए लोगों को इतनी बारीकी से देखने की ज़रूरत नहीं है। ओयांग लुलु ने अपनी ठोड़ी उठाई और गुनगुनाया, हम उनमें से कोई भी मेरी नज़र में तुमसे बेहतर नहीं है, और जो है वे मेरा हक पावती पाएँगे। धनुष ने कुटिल मुस्कान के साथ अपना सिर हिलाया। उनके पास दस हज़ार साल का अनुभव और जीवन की कहानी थी, यह सचमुच अंडे से अंडे की तुलना नहीं थी। फिर भी ऐसी भक्ति और प्रेम ने उन्हें अंदर से गर्म कर दिया। उसने उसके सुगंधित कंधे को पकड़ लिया और मुस्कुराते हुए साथ साथ अंदर की ओर चला गया। नीलामी। विभिन्न समाज मंडलों में इन नीलामियों के विभिन्न प्रकार थे। उदाहरण के लिए यह वाला। इसने कुछ अजीब सामान की नीलामी की। हालाँकि कुछ वस्तुएँ बहुत मूल्यवान थीं, अधिकांश अतिथि शंघाई के स्थानीय थे और कुछ पड़ोसी शहरों से आए थे। धनुष। अटेंडेंट की अगुवाई में धनुष और ओयांग लुलु ने नीलामी स्थल में प्रवेश किया ही था कि किसी ने उनका नाम पुकारा। वह थोड़ा सहम गया और थोड़ा हैरान भी। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि उसने अपना रूप बदल लिया था। जब तक कोई उसका बहुत करीबी न हो, दूसरों को उसे पहचानने में कठिनाई होगी। गुचांगमिन। धनुष आवाज की दिशा में चला गया और उसने अचानक गुचांगमिन और जिन जिंगकुई को अपनी ओर आते देखा। हालाँकि वह इस बात से वाकिफ था कि वे उसके वर्तमान रूप को देखकर थोड़े स्तब्ध लग रहे थे। धनुष ने ओयांग लुलु के कंधे को खोल दिया और मुस्कुराते हुए उसके पास चले गए। हे बूढ़े भाई गु और जिन, मैंने कभी नहीं सोचा था कि आज मैं तुम दोनों से यहाँ मिलूँगा। तुम यहाँ क्या कर रहे हो? कुछ खजाने हड़पने की योजना बना रहे हो? गुचांगमिन और जिन जिंगकुई ने एक दूसरे को देखा और अजीब भाव पहने। इसके बाद पूर्व ने पूछताछ की। ठीक है, हमने सोचा कि हमने किसी को आपके जैसा देखा है, इसलिए हमने फोन किया। लेकिन जब हमने आपका चेहरा देखा तो मुझे लगा कि मैंने गलत व्यक्ति को फोन किया है। आप जानते हैं इस रूप के साथ क्या हो रहा है। उस सेलिब्रिटी प्रभाव को दोष दें। दूसरों के द्वारा पहचाने जाने से बचने के लिए मुझे अपना लुक थोड़ा बदलना पड़ा। धनुष ने मुस्कराते हुए जवाब दिया, तुम दोनों जानते हो कि मुझे अटेंशन कभी पसंद नहीं आया, नहीं। गुचांगमिन और जिन जिंगकुई जल्दी से समझ गए और जिन जिंगकुई ने हंस दिया। यही तो तुम बहुत हो भाई धनुष, आप हमेशा कम कुंजी वाले होते हैं, लेकिन तभी तो आपका यह बूढ़ा भाई आपकी प्रशंसा करता है। आजकल कौन सा युवक अपनी उपलब्धि के बारे में दिखावा करना और डींग मारना पसंद नहीं करता है? आप बिल्कुल विपरीत हैं, लेकिन आपके कम महत्वपूर्ण प्रयासों से लोगों के हैं बढ़ जाते हैं, आप जानते हैं। दूसरी ओर जिन जिंगकुई ने मुस्कुराते हुए कहा, ठीक है भाई धनुष, आप हमेशा दौलत कमा रहे हैं और दौलत बटोर रहे हैं। वैसे भी तुमने मुझे वास्तव में नाराज कर दिया, तुम्हें पता है।
हम परियोजना के लिए सहयोग कर रहे हैं और इसका आधा काम हो चुका है, फिर भी आप कभी भी निर्माण स्थल पर नहीं गए। आपने कभी मेरी कंपनी में आने का समय भी नहीं बख्शा। जिस तरह से आप एक दुकानदार की तरह व्यवहार करते हैं, जो दूसरों को केवल अपनी बोली लगाने के लिए कहता है, यह बहुत अधिक है, नहीं। कहे, फिर मुझे आपके पास क्यों होना चाहिए? भाई जिन धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। इसके अलावा, अगर आप ऐसे व्यक्ति होते जिन पर मुझे भरोसा नहीं है तो मैं दिन में तीन बार कार्यस्थल का निरीक्षण करता। धनुष के जवाब ने जिन जिंगकुई को खुश कर दिया और हँसी से लोटपोट हो गए। बाद में उन्होंने मुस्कुराते हुए कहा, यह मेरे श्रमसाध्य प्रयासों और कड़ी मेहनत को सार्थक बनाता है, भाई धनुष। लेकिन निश्चिंत रहें, हालाँकि हमारी परियोजना सुचारू रूप से आगे बढ़ रही है और हम कम से कम आधे साल में कुछ राजस्व अर्जित करना शुरू कर सकते हैं। तब आप पैसे आने का इंतजार कर सकते हैं। धनुष ने थम्स अप किया और उनकी तारीफ की। भाई जिन, आपके साथ सहयोग करना वास्तव में बहुत अच्छा और खुशी की बात है। वैसे भी नीलामी के बाद हम कुछ पेय कैसे ले सकते हैं? मेरे लिए उत्तम है। सौदा। गुचांगमिन और जिन जिंगकुई ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। इसके तुरंत बाद शंघाई के आसपास के कुछ प्रमुख व्यवसायियों ने गुचांगमिन और जिन जिंगकुई को धनुष के साथ बातचीत करते हुए देखा। उनमें से प्रत्येक एक के बाद एक उनका अभिवादन करने आया। लेकिन धनुष खुद इन लोगों से बात नहीं करना चाहते थे, इसलिए उन्होंने बहाना बनाया और चले गए। उन्होंने और ओयुयांग लुलु ने नीलामी स्थल में लापरवाही से कुछ यादृच्छिक सीटें उठाईं। पवित्र, यह बव्वा बस है। गुचांगमिन ने अपना सिर हिलाया और धनुष की पीठ की ओर देखा, जब वह सूखी मुस्कान के साथ बड़बड़ाते हुए चला गया। जिन जिंगकुई ने आँखें मूंद लीं और फुसफुसाए, भाई गु, यह उनके सामान्य तौर तरीकों की तरह ही है। नहीं तो आज दुनिया में हमारी जगह नहीं होती। उससे तुम्हारा क्या मतलब है? गु चांगमिंग स्तब्ध रह गया और उसने भ्रमित भाव से पूछा। क्या आपने कभी सोचा है कि अगर उसका चरित्र दिखावे का है तो उसे अपनी क्षमताओं और पहचान के कारण अनगिनत व्यावसायिक अवसर मिलेंगे? जिन जिंगकुई ने कहा। कौन सा अमीर मालिक अपने जैसी क्षमताओं और पहचान वाले किसी व्यक्ति के साथ सहयोग नहीं करना चाहता? मैं यह कहने की हिम्मत करता हूं कि उद्योग की परवाह किए बिना पूरे शंघाई में सैकड़ों लोग निश्चित रूप से उनके साथ सहयोग करने और उनके प्रयासों में शामिल होने के लिए अपनी चेकबुक लहराएँगे। गु चांगमिन ने सिर हिलाया। फिर वह एक कुटिल मुस्कान के साथ बोला, सच है कि भले ही हम उसकी क्षमताओं को छोड़ दें, केवल उसकी पहचान ही काफी है कि उसकी जेब में ढेर सारे पैसे भरते हुए उसके आसपास कई लोग इकट्ठा हो जाएँ। लेकिन इसके बारे में बोलते हुए मैं वास्तव में इस युवक की प्रशंसा करता हूँ। जरा सोचिए कि राजधानी के प्रमुख परिवारों के उन वंशजों में से कौन अपने रुतबे और पृष्ठभूमि पर भरोसा नहीं करता। उन्हें अन्य कंपनियों से लाभांश और समर्थन मिलता है, लेकिन धनुष का क्या? वह ऐसा कभी नहीं करता। मुझे नहीं लगता कि वह दूसरों द्वारा अपने दरवाजे पर पहुंचाए गए पैसों पर एक नजर भी डालेंगे। हाँ, यही वह है जो उसे भयभीत करता है, जिन जिंगकुई ने आह भरी। वह कभी भी सक्रिय रूप से दूसरों से धन की मांग नहीं करता है और यह संभावना है कि वह दूसरों द्वारा भेजे गए धन को भी स्वीकार नहीं करेगा। फिर भी वह तेजी से विकसित होने वाले मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन को स्थापित करने के लिए बस अपनी क्षमताओं पर भरोसा करता है। उसने जितनी दौलत बनाई है।
यकीनन दूसरी पीढ़ी के उन अधिकारियों से सैकड़ों गुना ज़्यादा है जो दूसरों की कंपनियों से डिविडेंड लेते थे। इसके बारे में बोलते हुए धनुष अब तक हमसे ज़्यादा अमीर हो गए होंगे। ठीक है। गुचांगमिन ने जवाब में दृढ़ता से हामी भर दी और कहा, सच है। मेरा अनुमान है कि अकेले मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन की कीमत ही शायद 50 बिलियन युआन से अधिक है। इतना पहले से ही जिन जिंगकुई हिल गए थे, उनकी आँखों से अविश्वास छलक रहा था। यह ध्यान दिया जाना चाहिए कि मैग्निफिसेंट टैंक कॉरपोरेशन की स्थापना अभी अभी हुई थी, केवल एक वर्ष से अधिक। यह कैसे कम समय में इतना लाभ कमा सकता है? कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि उनके उत्पाद कितने महान थे और उनकी मांग आपूर्ति से कहीं अधिक थी, यह इतनी तेज़ी से नहीं होना चाहिए था, है ना? गुचांगमिन एक अजीब चेहरे के साथ चला गया। हालाँकि अब आप मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प के साथ सहयोग नहीं कर रहे हैं। मुझे यह मत बताओ कि तुम्हें पता नहीं है कि यह कंपनी अब स्टार सिटी में निवेश कर रही है। बस वह परियोजना निवेश शायद उन्हें दसियों अरबों युआन के लाभ में सुरक्षित कर देगा। उनके उत्पाद बैंक की प्रिंटिंग मशीन की तुलना में बहुत तेज़ी से पैसा कमा रहे हैं। मुझे यह भी लगता है कि मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प का 50 बिलियन युआन का मेरा पिछला मूल्यांकन अभी भी इसके वास्तविक मूल्य से बहुत कम है। जिन जिंगकुई ने भी इस बारे में सोचा, लेकिन फिर भी उन्हें लगा कि गु चांगमिन तथ्यों को बढ़ा चढ़ाकर पेश कर रहे हैं। उन्होंने खुद मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प के बारे में कुछ तथ्य सीखे थे। कंपनी के पास प्रत्येक उत्पाद के लिए कम उत्पादन था। प्रत्येक की कीमत बहुत महँगी हो सकती है, लेकिन यह संभावना नहीं थी कि वार्षिक लाभ 20 से 30 बिलियन के आंकड़े पर हो। इसके अतिरिक्त ऐसा कोई रास्ता नहीं था कि स्टार सिटी से निवेश प्रतिफल 50 बिलियन तक पहुँच जाए। भाई गु, मैग्निफिसेंट टैन कॉर्प के लिए 50 बिलियन की कुल संपत्ति होना असंभव है। जब तक धनुष के पास अन्य निवेश भी नहीं है, जिन जिंगकुई ने गंभीरता से कहा। आप आमतौर पर इतने स्मार्ट होते हैं, अब आप इतने मूर्ख क्यों हो गए हैं? गु चांगमिन एक अजीब अभिव्यक्ति के साथ। आपकी अपनी कंपनी द्वारा विकसित अचल संपत्ति के बारे में क्या? क्या यह उसके निवेश के बिना है? इसके अलावा, क्या आप इस तथ्य को भी भूल रहे हैं कि वह चिरस्थायी दावत हॉल का मालिक है? ग्रैंड फॉर्च्यून ज्वेलरी से वह हाओ ले भी उसका अधीनस्थ है। अब अपने लिए गणना करें कि यदि एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल और ग्रैंड फॉर्च्यून ज्वेलरी की संपत्ति को एक साथ जोड़ दिया जाए तो यह कितना होगा? हाफना। तभी जिन जिंगकुई को अचानक एहसास हुआ कि वह धनुष की संपत्ति को बहुत कम आंक रहे थे। एवरलास्टिंग फेस्ट हॉल और ग्रैंड फॉर्च्यून ज्वेलरी को छोड़कर धनुष ने अपनी कंपनी में निवेश किया और छह महीने बाद आय भी एक बड़ी राशि होगी। कौन जानता था कि मैग्निफिसेंट टैंक कॉर्प का कोई अन्य निवेश है? अगर होते तो बस। पचास बिलियन की तो बात ही छोड़िए, यह संभावना भी थी कि यह एक सौ बिलियन से बस एक बाल दूर था। यह सचमुच सोने के पहाड़ों पर बैठा है, जिन जिंगकुई व्यंग्यात्मक ढंग से मुस्कराए और आह भरी। गुचांगमिन ने मुस्कराते हुए कहा, चाहे वह सोने के पहाड़ों पर बैठा हो या नहीं, केवल अपनी पहचान और पृष्ठभूमि के साथ और तथ्य यह है कि हम उसके साथ अच्छे पदों पर हैं, यह पहले से ही सबसे भाग्यशाली बात है। ठीक है, चलो रात के नाश्ते के बाद के समय की प्रतीक्षा करते हैं। मुझे उसके साथ सहयोग के बारे में बात करनी है। मुझे उम्मीद है कि वह दिलचस्पी लेंगे। आप उसके साथ सहयोग करना चाहते हैं? आपके पास कोई अच्छा प्रोजेक्ट है?
जिन जिंगकुई हैरान थे। मैं हाल ही में रसद की संभावना के बारे में काफी आशावादी हूँ, वु चांगमिन ने मुस्कुराते हुए कहा। मैं एक बड़ी घरेलू रसद कंपनी स्थापित करने जा रहा हूँ। वितरण की गति हो या चीन में कवरेज क्षेत्र, मैं कई अन्य बड़ी रसद कंपनियों को प्रेस करने वाला हूँ। अगर धनुष इसमें शामिल होने के इच्छुक हैं तो मैं कुछ ई कॉमर्स व्यापार मालिकों के साथ बातचीत करने के लिए उनकी पहचान और पृष्ठभूमि का उपयोग कर सकता हूँ। आप क्या सोचते हैं? क्या वे ई कॉमर्स व्यवसाय के मालिक हमें पाई के कुछ स्लाइस देंगे, भले ही उनका अपना लॉजिस्टिक्स नेटवर्क हो? यह सुनकर जिन जिंगकुई बुरी तरह मुस्कराए और अपना सिर हिला दिया। फिर उसने तुरंत कहा, तुम सच में उनका खाना लूट रहे हो। अगर धनुष नहीं होगा तो ई कॉमर्स के लोग आपकी एक झलक देखने की जहमत नहीं उठाएंगे। वह पक्का है। हालांकि हमें धनुष की पहचान को बर्बाद क्यों करना चाहिए, गु चांगमिन ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया। धनुष खुद गु चांगमिन की योजनाओं से अनजान थे क्योंकि वह अब बाहर से आने वाले मेहमानों को देख रहे थे, जिनमें से कई जाने पहचाने चेहरे थे। इसने उन्हें गुप्त रूप से निम्नलिखित नीलामी के लिए तत्पर कर दिया। पूरी संभावना है कि इस तरह की हाई प्रोफाइल नीलामियों में नीलाम की जा रही वस्तुएं बहुत मूल्यवान थीं और कुछ चीजें हो सकती हैं जो उसके लिए उपयोगी हो सकती हैं। इस नीलामी में काफी लोग आए थे। हालांकि ओयुयांग लुलु ने भी अपने कई परिचितों को इसी तरह देखा, लेकिन वह उनका अभिवादन करने के लिए नहीं उठी क्योंकि वह भी दूसरों के साथ बात नहीं करना चाहती थी। धनुष ने मुस्कुराते हुए उत्तर दिया, ठीक है, आसपास के कई शहरों से व्यापार जगत की कुछ हस्तियां भी भाग ले रही हैं। इसके अलावा कुछ तांत्रिक संप्रदाय से आए हैं और ऐसा लगता है कि उनके पास बूट करने की कुछ क्षमताएं हैं। एह, तांत्रिक संप्रदाय के लोग भी यहाँ हैं, ओयांग लुलु हैरान था। यहाँ संयोग से कोई जादुई हथियार नीलाम किया जा रहा है। कौन जानता है, धनुष हल्के से मुस्कुराया। कुछ भी हो, वे तांत्रिक संप्रदाय के लोग शहरी भीड़ के बीच छिपे हुए हैं। वे आम लोगों की तरह ही जीवन जीते हैं और कुछ खास परिस्थितियों में ही अपनी पहचान जाहिर करते हैं। ऐसे लोगों में आमतौर पर काफी अद्भुत क्षमताएं होती हैं। सच है, ओयांग लुलु ने सिर हिलाया। ऑकल्ट संप्रदाय के लोगों के पास अजीब तकनीकें होती हैं। उनके पास अपने स्वयं के साधन और चैनल भी हैं यदि वे धन की तलाश करना चाहते हैं और थोड़े से प्रयासों से काफी भाग्य प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा उनमें से कुछ व्यवसाय में लगे हुए हैं और लाभ कमाने के लिए जीवन के सभी क्षेत्रों के साथ किसी न किसी प्रकार का सहयोग करते हैं। तो आप कहते हैं, अपने ओयंग परिवार की तरह, धनुष ने टिप्पणी की। हाँ, जब उयंग्स बस शुरू हुआ तो हमने प्रकाश के संपर्क में न आने के लिए कई तरीकों का सहारा लिया, ओयांग लुलु ने मुस्कुराते हुए कहा, लेकिन परिवार के लगातार बढ़ने के बाद हमने धीरे धीरे अपने हाथ धोए और औपचारिक रूप से व्यापारियों का परिवार बन गया। फिर भी जिंगमेन द्वीप की अधिकांश भूमिगत दुनिया अभी भी ओयुंग्स द्वारा नियंत्रित है। धनुष मुस्कुराया और जवाब देने ही वाला था कि अचानक उसकी निगाह में एक जाना पहचाना चेहरा दिखा। यह चांगशी शहर का जी म्यू था। क्या चल रहा है? ओयांग लुलु ने धनुष की असामान्य अभिव्यक्ति पर ध्यान दिया और तुरंत उसकी निगाहों का पीछा किया और उसी समय पूछा। धनुष ने उत्तर दिया, ठीक है, चांगशी से मेरे एक दोस्त को देखा। आप उसके साथ अच्छे पदों पर हैं? ओयांग लुलु से पूछा। धनुष ने इसके बारे में सोचा और जवाब दिया, बुरा नहीं है, मुझे लगता है।
मेरी पसंद के हिसाब से उनका एक अच्छा चरित्र और स्वभाव है। यह लड़का भी एक कल्टीवेटर है, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि वह इतने कम समय में क्यूई रिफाइनिंग के मिड स्टेज तक पहुँच पाएगा। हम क्यूई रिफाइनिंग के मध्य चरण में ओयांग लुलु ने अपने होठों को सूंघा और सिकोड़ा। मैं उसे अपनी उंगली के झटके से मार सकता हूँ। धनुष हंसे बिना नहीं रह सका और उसे डांटा। लुलु, उसने तुमसे बाद में खेती शुरू की। इसके अलावा तुम्हें मेरे द्वारा दिए गए साधना संसाधनों से सहायता मिली है, जबकि उसके पास कभी कोई साधन नहीं था। वह केवल अपने प्रयासों पर भरोसा कर रहा है, फिर भी वह ट्रू एसेंस ऊर्जा की थोड़ी सी खेती करने में सक्षम है। ओयंग लुलु ने यह सुनकर तुरंत सिर हिलाया और अब उस व्यक्ति की ओर तिरस्कारपूर्ण रवैये से नहीं देखा। ठीक है, मैं उसे यहाँ हमारे साथ बैठने के लिए बुलाऊँगा, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। इसके तुरंत बाद उनके होंठ थोड़े से हिले और उन्होंने अपनी आवाज को ट्रांसमिट किया। नीलामी स्थल पर जी म्यू सम्मानपूर्वक एक चांदी की बालों वाली बूढ़ी औरत के साथ थे। अचानक एक आवाज उसके कानों में पड़ी। मुड़कर और इधर उधर देखने से पहले वह स्तब्ध रह गया और खाली घूर रहा था। फिर उसने कुछ जाना पहचाना चेहरा अपनी ओर लहराते हुए पाया, लेकिन उसे याद नहीं आया कि उसने उस व्यक्ति को कहाँ देखा था, जिससे वह हैरान रह गया। यह लड़का कौन है? जी मु ने इसके बारे में सोचा। वह फिर चांदी के बालों वाली बुढ़िया के पास गया और फुसफुसाते हुए पूछा, दादी, क्या आप पहले सीट ढूंढना चाहेंगी? मैं किसी को देखने जा रहा हूँ। चांदी के बालों वाली बूढ़ी लेटी कोमल और दयालु दिखती थी। उसने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया और जवाब दिया, आप नौजवानों का अपना सर्कल है, इसलिए आपको मुझे अपने साथ रखने की जरूरत नहीं है। इसके अलावा मैं आज की नीलामी के बाद वापस उत्तर की ओर जा रहा हूँ। जी म्यू चौंक गया और उसने थोड़ी अनिच्छा से पूछा, क्या आप चांगशी में कुछ और समय के लिए नहीं रह सकते, दादी? मैंने इन दिनों आपका अनुसरण करके और आपसे सीखकर विशेष रूप से साधना के बारे में अपने ज्ञान से बहुत लाभ उठाया है। मुझे लगता है कि इतने समय में मैंने तुम्हारा ठीक से ख्याल नहीं रखा। बुढ़िया ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, हर तरह की मुलाकातों की अपनी विदाई होती है, सन्नी। मैंने आपकी दादी को एक दशक से अधिक समय से नहीं देखा है और मैंने कभी नहीं सोचा था कि हम पहले से ही मनुष्य और स्वर्ग की तरह अलग हो गए होंगे। इसके अलावा मैं कुछ समय से चांगशी में रह रहा हूँ, इसलिए मेरे लिए उत्तर लौटने का समय आ गया है, नहीं तो घर पर लड़कों का झुंड निश्चित रूप से हंगामा खड़ा कर देगा। जीमो ने बेबसी से सिर हिलाया और फुसफुसाया, तो मैं सबसे पहले अपने दोस्तों का अभिवादन करने जा रहा हूँ, दादी। मैं बाद में आपके पास वापस आऊंगा। फिर तुम जाओ, बुढ़िया ने धीरे से सिर हिलाया और जवाब दिया। जीमो थोड़ा झुके और धनुष की दिशा की ओर चलने लगे। हालांकि वह वास्तव में चाहता था कि यह दुर्जेय दादी कृषक रहे, वह केवल विदाई देने के लिए अपनी अनिच्छा को सहन कर सकता था क्योंकि उसने छोड़ने पर जोर दिया था। हालांकि वह आवाज अभी बहुत अजीब थी। यह सामान्य रूप से उसे बुलाने के बजाय सीधे उसके कान में घुस गया, जिससे वह चुपके से चौंक गया और डर गया। और फिर भी वह वास्तव में नहीं जानता था कि वह परिचित व्यक्ति कौन था, नहीं उसे याद था कि उसने उसे कहाँ देखा था। क्या तुम मुझे बुला रहे हो, दोस्त? जीमो धनुष के सामने आए और पूछते हुए पहले उनकी मुट्ठी बांध दी। हालांकि उसकी पुतलियां अचानक सिकुड़ गईं जब उसकी नजर धनुष के बगल में ओयांग लुलु पर पड़ी।
धनुष ने उनके पास खाली सीट की ओर इशारा किया और मुस्कुराते हुए कहा, मैं जीमू। मैं नहीं चाहता कि कोई मुझे पहचाने, इसलिए मैंने अपना रूप बदल लिया। जी म्यू खुशी से हैरान दिखे। ओयांग लुलु को सिर हिलाने के बाद वह जल्दी से धनुष की दूसरी तरफ बैठ गया और उत्साह से कहा, मैंने वास्तव में कभी नहीं सोचा था कि मैं भाई धनुष से यहाँ टकराऊंगा। आपका चेहरा बदलने की तकनीक वास्तव में अद्भुत है, ईमानदार। मुझे लगा कि तुम कुछ जाने पहचाने से लग रहे हो, लेकिन मैं वास्तव में तुम्हें पहचान नहीं पाया। धनुष ने मुस्कुराते हुए जवाब दिया, यह सिर्फ छोटी सी चाल है। यह तुम हो जो महान हो। यह सोचना कि आप क्यूई रिफाइनिंग के मध्य चरण में पहुंच गए हैं अप्रत्याशित है। वैसे भी अगर मेरा अनुमान सही है तो आपके बगल वाली बुढ़िया को आपको कुछ संकेत देने चाहिए थे। हाँ हाँ, जी मुने सिर हिलाया। दादी जुई यिंग ने मुझे मार्गदर्शन दिया है और मुझे काफी फायदा हुआ है। पास में चांदी के बालों वाली बुढ़िया ने बेतरतीब ढंग से एक खाली सीट पाई और उसे ले लिया। लेकिन जब उसकी शांत आंखें जी म्यू की दिशा में नजर आईं और वह अपनी दृष्टि वापस लेने वाली थी, तो उसकी अभिव्यक्ति अचानक से बदल गई और उसकी नजर धनुष और जी म्यू पर टिक गई। वह व्यक्ति है। बुढ़िया ने अपने अवलोकन पर अधिक ध्यान केंद्रित किया और कुछ सेकंड बाद उसका शरीर थोड़ा कांपने लगा। लेकिन वह बहुत खुश दिख रही थी और धनुष की दिशा में उठने और जाने में लगभग संकोच नहीं किया। उसके सामने आने के बाद उसने जी म्यू को नजरअंदाज कर दिया, जो खड़ा हो गया और औपचारिक रूप से अभिवादन किया। क्या आप मिस्टर टैंग नहीं हैं? धनुष उठ खड़ा हुआ और मुस्कुराते हुए बोला, आह, लगता है आप मुझे पहचान सकते हैं। क्या तुम अभी अभी हिमालय से लौटे हो? चांदी के बालों वाली बुढ़िया ने उत्साह से कहा, मैं यहाँ कुछ समय से हूँ। ऑपरेशन वहां सुचारू रूप से चल रहा है, इसलिए मैंने इसका लाभ उठाने के बारे में सोचा कि उत्तरी क्षेत्र में अपने घर के बाहर एक यात्रा करूं। मैं अपनी बूढ़ी बहन से मिलने चांगशी गया था, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि मेरी इस बूढ़ी बहन का कुछ साल पहले निधन हो गया है। कृपया इतना सतर्क न रहें, पहले बैठो और चैट करो। धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। ठीक है। बूढ़ी औरत गूंगी दिखने वाली जी म्यू के पास गई और बोली, क्या मैं आपकी सीट ले सकती हूँ? जी म्यू अपनी स्तब्ध अवस्था से जाग गया और जल्दी से उसे यह कहते हुए बैठने दिया, हाँ हाँ, तुम कर सकते हो, कृपया बैठ जाइए दादी। बूढ़ी औरत के बैठने के बाद वह धीमी आवाज में बोली, मुझे लगा कि हिमालय छोड़ने के बाद आपको फिर से देखना बहुत मुश्किल होगा मिस्टर टैंग। मैंने कभी नहीं सोचा था कि मैं आपसे इस जगह पर मिलूंगा। पुराने धूर्तों का वह समूह निश्चित रूप से मुझसे ईर्ष्या करेगा, वह पक्का है। धनुष ने हाथ हिलाया और कहा, यह ठीक है। हम सभी साथी दाववादी हैं जो साधना पथ पर चलते हैं, इसलिए हमारे लिए एक दूसरे से मिलना आसान होना चाहिए। हालांकि मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप इस बच्चे जी म्यू के साथ हैं। मैं और जी मु की दादी बूढ़ी बहनें थीं जो एक साथ बड़ी हुई थीं, बुढ़िया ने समझाया। यही कारण था कि मैं चांगशी आई थी उससे मिलने। अगर मेरा अनुमान सही है तो जी मु की दादी भी एक कृषक थीं। हाँ, धनुष ने मुस्कुराते हुए पूछा। लेकिन कुछ ऐसा है जो मुझे अजीब लग रहा है। जी परिवार की बाद की पीढ़ियों में से किसी को भी उनकी विरासत विरासत में कैसे नहीं मिली? चांदी के बालों वाली बुढ़िया ने अपना सिर हिलाया और कहा, मुझे विशिष्ट कारण के बारे में भी कोई जानकारी नहीं है।
बूढ़ी बहन ने शायद सोचा था कि केवल उसका यह पोता जो जी परिवार में काफी उत्कृष्ट है, इसलिए उसने केवल उसे अपनी खेती की तकनीक सिखाई। जीमू जो उसके बगल में बैठे थे, ने झट से बीच में रोक दिया। दादी, मुझे खेती करना मेरी दादी ने नहीं, बल्कि भाई धनुष ने सिखाया था। बुढ़िया दंग रह गई और तुरंत विस्मय में पड़ गई। यह श्री धनुष थे जिन्होंने आपको खेती करना सिखाया था। उसके साथ आपका रिश्ता। मैं और जी म्यू दोस्त हैं, धनुष ने मुस्कुराते हुए कहा। यह सुनते ही जी मू को अचानक झटका लगा। वह कैसे नहीं देख सकता था कि जिस दादी की वह सबसे अधिक प्रशंसा करता था, वह धनुष के प्रति बहुत सम्मानजनक व्यवहार करती थी, जैसे कि वह धनुष को अपना बड़ा मानती हो। ठीक यही कारण था कि धनुष का स्थान उनके हृदय में कई स्तरों से ऊंचा हो गया था। बुढ़िया ने मुस्कुराते हुए सिर हिलाया। फिर उसने जीमू की ओर देखा और आह भरी। लिटिल म्यू, आपके पास मिस्टर टैंग जैसा दोस्त हो सकता है, निश्चित रूप से आपके पिछले जन्मों से संचित एक आशीर्वाद है। ध्यान रखें कि आपको भविष्य में अधिक सलाह के लिए मिस्टर टैंग से संपर्क करना चाहिए। वह निश्चित रूप से आपको बेहतर और अधिक शानदार ढंग से ढालेंगे। समझा? जी म्यू ने धनुष पर एक उत्कट दृष्टि डाली, लेकिन फिर उसने वह सवाल पूछा जो वह परेशान कर रहा था, क्या आप थोड़े समय के लिए उत्तर से बाहर नहीं गए हैं? भाई धनुष से आपकी जान पहचान कैसे हुई? आपने यह भी कहा था कि हिमालय में क्या हुआ था, वास्तव में वहां क्या हुआ था? चांदी के बालों वाली बुढ़िया ने अपना ध्यान धनुष की ओर लगाया और चुपचाप सिर हिला दिया। धनुष हल्के से मुस्कुराए और समझाया, वास्तव में कुछ नहीं हुआ। यह सिर्फ इतना है कि हम कुछ राक्षसी जानवरों के खिलाफ लड़ाई में कंधे से कंधा मिलाकर लड़े। आपकी वर्तमान शक्ति अभी भी बहुत कमजोर है, इसलिए इसके बारे में और प्रश्न न पूछें, ठीक है। आप स्वयं इसका अनुभव करने के लिए वहां जा सकते हैं जब आप फाउंडेशन स्थापना चरण या बेहतर गोल्डन कोर स्टेज पर पहुंच गए हों। राक्षसी जानवर? जीमू फिर चौंक गया। वह पूरी तरह से जानता था कि धनुष और दादी जुई यिंग कितने शक्तिशाली थे। वह धनुष के साधना स्तर के बारे में कभी नहीं जानता था और केवल इतना जानता था कि वह बहुत शक्तिशाली था। लेकिन दादी जुई यिंग फाउंडेशन स्थापना के अंतिम चरण में थीं और निश्चित रूप से अस्तित्व में एक बहुत मजबूत विशेषज्ञ थीं।